ये class अपनी जो ऑर्गेनाइज होनी थी थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को ऑर्गेनाइज होनी थी, बट क्योंकि वो न्यू ईयर ईव थी और काफ़ी सारे लोग बिजी थे, तो जिस वजह से ये class हमने पोस्टपोन करके आज के दिन रखी। तो जो class लास्ट सैटरडे को होनी थी वो फर्स्ट सैटरडे को हो रही है। कोई बात नहीं। क्या रीज़न है class के रखने का, मोटिव क्या है इसके पीछे का, क्या हम लोग देखेंगे आज की class में, क्या समझने की कोशिश करेंगे। एक दिन की class है। शोएब, अब स्क्रीन पर कुछ भी लिखिएगा मत, डिस्टर्ब मत कीजिएगा किसी तरह से। बोलते बोलते अचानक से रुक जाना, फिर उसमें डिस्टर्बेंस हो जाता है, वो फ्लो ब्रेक हो जाता है। अब देखिए किस बात पर थे और कहाँ पर हम आ गए। स्क्रीन पर मत लिखिएगा। क्या मोटिव है इसके पीछे का, क्यों, और आज की class में लोग क्या देखेंगे, क्या समझेंगे। एक दिन की class है ये, कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो हम आप लोगों को बता सकते हैं उसको बताएंगे। लेकिन एक दिन की class में क्या होगा, ना तो हम आपको प्रैक्टिस करवा पाएंगे उसके ऊपर, ना ही आप लोगों से हम किसी तरह का कोई प्रोजेक्ट व कंप्लीट करवा पाएंगे। मतलब रूल तो ये होता है या तरीका तो ये होता है कि अगर हम कोई भी एक सब्जेक्ट या एक टॉपिक आपको समझा रहे हैं, सिखा रहे हैं, तो उसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो, तब तो वो किसी काम का है। ये चीज़ हम आपसे इसलिए डिस्कस कर रहे हैं ताकि class ख़त्म हो जाने के बाद, मान लीजिए भी एक घंटे डेढ़ घंटे की जो भी class चलेगी, class ख़त्म हो जाने के बाद बैठना नहीं है, इसकी प्रैक्टिस करना, जितनी ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करना। कोई भी एक सिस्टम एक घंटे, एक दिन या एक हफ्ते में आता नहीं है। ये बहुत बड़ा एक ट्रूथ है जो कि अक्सर लोग मानने से इनकार कर देते हैं। उन्हें लगता है एक महीने के अंदर हम किसी भी स्ट्रेटजी को टेस्ट कर सकते हैं, जबकि ऐसा नेक्स्ट इम्पॉसिबल। ये हमारा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस और बहुत गहरा एक्सपीरियंस है, तो उसको जितनी जल्दी जल्दी से जल्दी हो सके आप स्वीकार कर लो, अदरवाइज इसके नुकसान ही है, नुकसान ही होते हैं फ्यूचर में। देखिए, बेसिकली कोई भी ट्रेड जब हम एग्जीक्यूट करते हैं या करने जाते हैं तो कुछ होमवर्क होता है हमारा जो हमें कंप्लीट करना होता है। जैसे कौन कौन सा वो होमवर्क होगा, शिव जी भी class में है, मालूम होगा आप लोगों को, हमारे सीनियर हैं शिव जी। हम सिर्फ स्टॉक्स के ऊपर इस वक्त जो फोकस करें, स्टॉक्स के ऊपर ही फोकस कर रहे हैं, बाकी ऑप्शन या फ्यूचर्स में जो ट्रेड हम करते हैं तो कोशिश करते हैं ज़्यादातर ट्रेड तो हम पब्लिश नहीं करते ऑप्शंस के। हाँ, एक दो ट्रेड जो कि हमें सेटिस्फाइड लगता है वो फिर हम पब्लिक प्लेटफॉर्म पर शेयर कर देते हैं, लाइक अपने टेलीग्राम पर हम शेयर कर देते हैं और यूट्यूब चैनल जो अपना है छोटा सा वहाँ पर भी हम शेयर कर देते हैं ना। अदरवाइज ज़्यादातर हम ऑप्शंस के ट्रेड शेयर करते हैं, क्योंकि अब हम, हमारा अपना क्या सोचना है कि हम जिस तरह से आप लोगों को काम करना सिखा रहे हैं, ट्रेड करना सिखा रहे हैं, वो कोई किसी भी तरह का शॉर्टकट नहीं है, जो कि कॉमन मार्केट में आजकल जो ट्रेंड चला हुआ है, जिसको भी देखो वो ऑप्शन कर रहा है, जिसको देखो वो ऑप्शन सिखा रहा है, है ना। हम जो चीज़ आपको समझाना है, बताना चाह रहे हैं, वो प्रॉपर प्राइस एक्शन है। हम ये भी नहीं कह रहे आप ऑप्शन करो, हम ये भी नहीं कह रहे आप करेंसी में या क्रिप्टो में काम करो, हम ये भी नहीं कह रहे आपसे कि आप स्टॉक्स के अंदर काम करो। हम बस इतना कह रहे हैं कि जो भी काम करो एक सिस्टमेटिक वे में करो, एक टेक्निकल अप्रोच के साथ करो। बस ग्रीन कैंडल देख ली और बाई कर दिया, रेड कैंडल देख ली हमने और शॉर्ट कर दिया, ये सब नहीं होना चाहिए। कोई भी काम एक छोटा सा, हम लोगों को एक लाइन भी अगर ड्रॉ करनी है चार्ट के ऊपर तो मालूम हो कि वो लाइन हम ड्रॉ कर ही क्यों रहे हैं, आखिर क्या रीजन है, इस लाइन के ड्रॉ कर देने से हमारी ट्रेड के ऊपर क्या असर पड़ जाएगा, ये मालूम होना चाहिए ना। हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है और आप बात बात पर कुछ ना कुछ एक्ट करते रहोगे live मार्केट में तो उसका कुछ ना कुछ एक्शन होगा, वो इफेक्ट पॉजिटिव भी हो सकता है, उसका कोई साइड इफेक्ट भी हो सकता है। तो कोई भी एक्शन करो उसके पीछे का रीजन मालूम हो और उस एक्शन के बाद में रिजल्ट्स क्या निकलेंगे ये भी हमें मालूम होना चाहिए। हालांकि बहुत कुछ मार्केट तय करती है, लेकिन हमें कम से कम मालूम होना चाहिए कि हम, हम क्यों ये काम कर रहे हैं, ताकि हो सकता है एक बार की प्रयास में वो रिजल्ट हमारे पास ना आए जो हम चाहते हैं, तो हो सकता है दूसरी बार के प्रयास में वो रिजल्ट आ जाए। तो किस लिए हम काम करें क्लियर होना चाहिए, मालूम होना चाहिए हमको। अभी जो हमने बात कही कि हम आपसे ये नहीं कह रहे कि आप मार्केट में ऑप्शन में, क्रिप्टो में, फॉरेक्स में या स्टॉक में काम करो, हम नहीं कह रहे आपसे कि आप स्टॉक्स के अंदर काम करो। कहना सिर्फ हमारा इतना कि जो भी काम करो एक सिस्टमेटिक वे से करो। बस सडन यूं ही पाँच हज़ार और दस हज़ार रुपये का एक होता है, एक कॉमन एक अप्रोच होती है कि अरे स्टॉक्स में जाएंगे ना तो इतना इतना हमारा वो लगता है कि फंड लगेगा और कहाँ से हम लोग कैसे क्या काम करेंगे। आपको मालूम है पाँच पाँच हज़ार या दस दस हज़ार रुपये करके आप छोटा से छोटा भी फंड ऐड करते हो अपने अकाउंट में और वो साफ हो जाता है, है ना। ये होता है, आप एक लॉट या दो लॉट में काम कर सकते हो। आपको लगता है कि हम तीन हज़ार या चार हज़ार रुपये के फंड का यूज़ करके हम बना ले जाएंगे पैसा, और ये गलत बात नहीं है, लोग बनाते हैं और सही बनाते हैं, हम भी बनाते हैं, हम भी जो ट्रेड करते हैं वो हम ठीक है, हम मानते हैं कि हम करते हैं, लेकिन उसमें फ़र्क देखिए, बहुत छोटा सा ही फ़र्क है। एक एक्सपीरियंस के बाद आप वो काम शुरू करो जब छोटे से प्रॉफिट को आप संभाल पाओ।
जब आपका एक छोटा सा अकाउंट है, आप उसको ग्रो करना सीख जाओ, उसके बाद में इन सारे सेगमेंट्स के ऊपर बढ़ना चाहिए, है ना। हमने कभी भी नहीं कहा ये बात कि ऑप्शन गलत है। हम सिर्फ और सिर्फ हमारा इतना कहना होता है कि ऑप्शन को करने से पहले एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस आप ले लो अपने पास, अदरवाइज क्या है ना, आगे चल करके ये नुकसान पहुंचाएगा। आपको ये लगेगा कि हम सीख रहे हैं, हम तो पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यकीन मानिए एक लॉट और दो लॉट के साथ अगर आप काम करो तो आप सीख नहीं हो, और आप सिर्फ और सिर्फ वहां पर एक ही प्रैक्टिस करते हो और वो होती है गैम्बलिंग। एक दिन प्रॉफिट, दो दिन लॉस, तीन दिन प्रॉफिट, चार दिन लॉस। थर्सडे तक हमने पाँच हज़ार या छः हज़ार रुपये का प्रॉफिट बना लिया। मरी से मरी हालत में आप मान के चलो बहुत ज़्यादा एड़ी चोटी का जोर आपने लगा लिया तो आपने चार पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट बना लिया। फ्राइडे को सारा चला गया। और यही होता है। करना गलत नहीं है, आप कब कर रहे हो ये मायने रखता है, है ना। एक एक्सपीरियंस अपने पास ले आओ, छोटे से अपने अकाउंट को होल्ड करना सीख लो। आप पाँच हज़ार रुपए के अपने अकाउंट के दस हज़ार या बीस हज़ार रुपए के अकाउंट को ग्रो करना सीख जाओ। अगर आप तीस हज़ार को चालीस बना सकते हो तो फिर आप एक लाख को भी डेढ़ लाख बना लोगे। फर्क क्या है, ग्रो कर रहे हो आप। लेकिन आप इक्विटीज को छोड़ करके देखिए, शुरुआत में भी हमने जो कहा कि मार्केट टू मार्केट डिपेंड करता है। आप ये देखो कि आपको कम पैसे में कौन सबसे अच्छा सिखा सकता है, इसको समझिएगा। कम पैसे में सबसे अच्छा आपको मार्केट कौन सिखा सकता है। आप छोड़ दो, हम अगर बोल रहे हैं कि आप इक्विटी करो या हम अगर आपसे बोल रहे हैं कि आप फ्यूचर्स करो, तो उसमें आप ये मान के चलिए कि आपको कम पैसे में कौन सिखा देगा। आप खुद एनालाइज कर लो, दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एकमात्र सेगमेंट बचता है इक्विटी का। आप टेस्ला उठा लो, आप माइक्रोसॉफ्ट उठा लो, आप टाटा स्टील उठा लो, आप एशियन पेंट उठा लो, वैसे ही चलेंगे। जोमेटो का शेयर आप ले लो, आप एमआरएफ का शेयर ले लो, आप रिलायंस ले लो, आप फेसबुक ले लो, मेटा, टेस्ला ले लो, बैंक ऑफ अमेरिका ले लो, अमेरिकन एयरलाइंस ले लो, ये सारे इक्विटीज के इक्विटी के सेगमेंट्स हैं। इक्विटी के सेगमेंट्स में काम करने का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि हम जितनी चाहें उतनी क्वांटिटी से काम कर सकते हैं। जबकि अगर हम लॉट्स के अंदर काम करने जाते हैं तो मालूम है क्या होता है, कम से कम एक लॉट के अंदर, बहुत ज़्यादा नहीं, कम से कम भी अगर हमें लॉस करना होगा और एक सिस्टमेटिक वे में हम अपने स्टॉप लॉस एक लॉट के अंदर bank nifty में लगाएंगे तो कम से कम पंद्रह सौ रुपये का लॉस कहीं नहीं गया, है ना। ये नहीं है, ये मतलब नहीं इसका कि हम अगर ट्रेड करने जाए तो वो लॉस ही हो जाएगा, लेकिन क्या एक्सपेक्टेशन ये इतनी ज़्यादा नहीं है कि अगर हम एक लॉट के अंदर अगर हमारा लॉस होता है, प्रॉफिट होगा तो ठीक है, हो रहा है, लेकिन अगर लॉस हुआ तो क्या वो पंद्रह सौ रुपये से कम का हो सकता है? ये बात आप खुद सोच के देखो, है ना। लेकिन ये मार्केट में कोई चीज़ें समझाता ही नहीं, ये सिखाता ही नहीं है।
इसी अक्सर हम यही बात बोलते हैं कि मार्केट में एजुकेशन की बहुत कमी है। यहाँ पर कोई भी अपना अकाउंट ओपन करवा लेता है, कोई भी ट्रेडिंग स्टार्ट कर देता है और सामने वाला आपसे ये नहीं पूछेगा कि काम एक बात बताइए कि आपको ट्रेड में एंट्री करना आता भी है? आप अपने अकाउंट में पचास हज़ार रुपये ट्रांसफर तो कर रहे हो, क्या पचास हज़ार रुपये आप संभाल पाओगे? बेसिक बेसिक से कुछ चीज़ें ये आपको खुद समझनी पड़ेंगी, देखनी पड़ेंगी, है ना? चलिए हम लोग अपनी class स्टार्ट करते हैं और जिस टॉपिक के लिए हम लोग आए थे उसके ऊपर सीधे शिफ्ट होते हैं, बट अपने मन में ये सारी चीज़ें संभाल के रखिएगा। कोशिश करिए कम पैसे में जहां पर आप सीख पाओ, जो सेगमेंट आपको कम पैसे में सिखा पाए वहीं आप जाओ। ओके, चलिए देखिए अभी जो हम लोग एक काम करेंगे, एक चीज़ सीखेंगे, वो होती है हमारी मदर कैंडल। ये मदर कैंडल है। अब यहाँ पर हम लोग class खत्म हो जाने के बाद में आप लोगों को इसको प्रैक्टिस करना ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ऐसे फिर मुश्किल हो जाएगा। अब ये मदर कैंडल है। मदर कैंडल बेसिकली क्या होता है, जो आपने देखा होगा कि कोई bullish candle, bullish mother candle है, है ना, या फिर bearish mother, bearish mother candle. Actually ऐसा कुछ होता नहीं है, bullish mother candle, bearish mother candle, इस तरह की कोई चीज़ नहीं। मदर कैंडल है, मदर कैंडल है। इनका यूज़ किया जाता है एक्चुअली ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए अगर हम इसका यूज़ करें तो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए क्या क्या ज़रूरी चीज़ें हैं फॉर ट्रेड एग्जीक्यूशन। देखिए अब अगर हम इसकी लिस्ट बनाना चाहें तो सबसे पहले पे आता है हमारा day time frame, day time frame, या फिर आप कह लीजिए इसको हायर टाइम फ्रेम, है ना, डे टाइम फ्रेम या higher time frame. Higher time frame क्यों? अगर डे है तो फिर हायर, हायर क्यों? ज़रूरी नहीं है कि अगर हमारे, हमारे लिए हमारा हायर टाइम फ्रेम है डे टाइम फ्रेम, हो सकता है आपके लिए आपका हायर टाइम फ्रेम हो आवरली का, या हो सकता है आपका फोर आवर का टाइम फ्रेम हो, या हो सकता है थर्टी मिनट्स का आपका हायर टाइम फ्रेम हो, मे बी आपका वीकली टाइम फ्रेम हो हायर टाइम फ्रेम, या फिर मंथली कैंडल आपका हायर टाइम फ्रेम हो। लेकिन एक एनालिसिस आपको हायर टाइम फ्रेम पर करनी पड़ती है और एक एनालिसिस लोअर टाइम फ्रेम पर करनी पड़ती है। तो सबसे पहली चीज़ होती है हमारा डे टाइम फ्रेम की एनालिसिस, कैसे आप मार्किंग करोगे उसके ऊपर। इसके बाद में आता है आपका lower time frame. Lower time frame पर क्या होगा, हम्म, लोअर टाइम फ्रेम है ना, इस पे आपको कोई भी टाइम फ्रेम हो सकता है। लाइक हमारा जो फेवरेट है वो है फाइव मिनट्स का, है ना, लोअर टाइम फ्रेम या फिर फाइव मिनट का टाइम फ्रेम। ये तो दो टाइम फ्रेम्स हो गए। इसके बाद में ज़रूरत पड़ती है हमको स्टॉक सिलेक्शन की। स्टॉक सिलेक्शंस, स्टॉक सिलेक्शन के कई तरीके होते हैं, जिसमें से हम आपको एक मेथड आज बताएंगे, मतलब उसके थ्रू आपको स्टॉक सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद में आ जाता है आपका एंट्री और फिर फिफ्थ नंबर पर आपका एसएल। टारगेट भी रख सकते हो, सबसे लास्ट में अपना टारगेट आ जाएगा। इतनी सी चीज़ हो गई। अब इसमें बहुत अब डीप डाइव करेंगे, इसके अंदर बहुत ज़्यादा डीप में जाएंगे तो लोअर टाइम फ्रेम की कुछ फॉर्मेशंस आ जाती हैं, हायर टाइम फ्रेम की भी कुछ फॉर्मेशंस आ जाती हैं, सारी चीज़ें बनती रहती है उसके अंदर। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन आएगा, एंट्री और स्टॉप लॉस के कंफर्मेशंस आगे चल करके आएंगे, इतनी सारी चीज़ें। लेकिन अभी जिस जितना समय अपने पास है उतने टाइम में हम लोग इतनी सारी चीज़ें कवर करेंगे, ठीक है ना। अभी शुरुआत में हमने एक बात बोली थी, देखिए ध्यान से उतर गया कि ये हम लोग कर ही क्यों रहे हैं। ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले एक छोटी छोटी सी एक होना चाहिए, हमारे पास कुछ सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम है ये अपनी फ्री class है, है ना? कोई भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं तो नहीं है, मान के चलिए आपके पास कोई सिस्टम नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है तो एक एक सिस्टम मिल जाएगा। जो आज एक चीज़ हम बताएंगे ना, उससे आपको क्या मिलेगा, एक सिस्टम मिल जाएगा। खुद आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने लगोगे, खुद ब खुद अपने स्टॉक आप निकालने लगोगे, अपने एनालिसिस आप उसके ऊपर करने लगोगे, अपना एक एंट्री सेटअप आपके पास होगा। ये छोटी सी चीज़ है, आपके हाथ से लगेगी। तो इसका जितना ज़्यादा हो सके उतनी प्रैक्टिस करना और अपनी अपना बनाने की कोशिश करना है इसको। अब देखिए डे टाइम फ्रेम की रीडिंग, डे टाइम फ्रेम पर अगर हमें मार्किंग करनी है, है ना, तो उसके कई सारी कई सारी टेक्निक्स होती हैं। मतलब हम लोग वॉल्यूम से भी मदद ले सकते हैं और प्राइस। टेक्निक्स तो कई सारी ऐसी जिसमें प्राइस को देखना ही नहीं है, देखना ही नहीं होता, सिर्फ वॉल्यूम्स के थ्रू ही काम हो जाता है। और कई सारी टेक्निक्स हैं जिसमें वॉल्यूम्स को भी नहीं देखना, सिर्फ प्राइस को देख करके काम हो जाता है। वॉल्यूम प्राइस दोनों को हम लोग जब मिक्स कर देते हैं ना कि वॉल्यूम प्लस आपका प्राइस, इन दोनों को मिक्स कर देते हैं तो और मजा आता है, सिस्टम और अपने स्ट्रांग बनते चले जाते हैं। एक सिस्टम हम आपको बताएंगे सिर्फ इसके अंदर आज, क्योंकि डे टाइम फ्रेम की एनालिसिस के टूल्स एक तरह से बोलेंगे काफ़ी सारे टूल्स हैं, है ना, कॉमनली जिनका यूज़ किया जाता है, अक्सर जिनका यूज़ किया जाता है।
सुभाष जी हमारी तरफ से आवाज़ सही है, शायद आपके डिवाइस में ही कुछ प्रॉब्लम होगी। आवाज़ हम तो जितना होता है रिकॉर्डिंग्स या class भी जो होती है वो नॉर्मल इसी वॉइस पर होती है। ओके, आज में क्या होगा, वॉल्यूम प्लस प्राइस, इसको देखेंगे। सबसे पहले हम लोग समझते हैं प्राइस, है ना, कि प्राइस को किस तरह से हायर टाइम फ्रेम की मार्किंग के लिए कैसे प्राइस को मार्क करते हैं। तो how to mark price candle, ठीक। देखिए जो यहाँ पर मैंने एक, एक चीज़ बोली है मदर कैंडल। मदर कैंडल को जब आपको मार्क करना हो, एक तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि मार्क करना क्या है। कल ही हम एक class ले रहे थे अपनी, उसमें हमने एक चीज़ बोली थी कि जब आप घर से बाहर निकल रहे हो या कहीं जा रहे हो, किसी कहीं पर भी कोई भी आपके डेस्टिनेशन आप जा रहे हो, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप जा कहाँ रहे हो। कैसा होता है कि बस हम हम लोग घर से निकल लिए, मालूम ही नहीं कहाँ पर जाना है। अगर हमें मालूम है तो हम उस जगह तक पहुंचेंगे। तो कोई भी प्राइस हम लोग अगर मार्केट में जाते हैं ना काम करने के लिए, तो आपके मन में आपका एक प्राइस स्ट्रक्चर होना चाहिए। आपको मालूम हो कि अगर हम आज की मार्केट में काम करें तो किस मार्केट स्ट्रक्चर के थ्रू काम करें। कई सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं। नॉर्मली देखिए, आप डबल टॉप ले लो, ट्रिपल टॉप ले लो, हेड एंड शोल्डर ले लो, डिसेंडिंग ट्रायंगल ले लो, सिमेट्रिकल ट्रायंगल ले लो, फ्लैग पैटर्न ले लो, कप एंड हैंडल ले लो, ये सब ये आपके पैटर्न्स बन रहे हैं और कितना जाने कितने ही पैटर्न है। अब यही ट्रिपल टॉप अपोजिट डायरेक्शन वाले होते हैं ना, एक सपोर्ट बनाता है, एक रेजिस्टेंस बनाता है, लेकिन आपको कम से कम मालूम होना चाहिए कि आप किस पैटर्न को खोजने जा रहे हो। अगर आपने डबल टॉप का मन बनाया है कि हम मार्केट में जो ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे आज के बाद से वो सिर्फ डबल टॉप से करेंगे, तो फिर आपको ना तो डबल बॉटम दिखना चाहिए, ना आपको ट्रिपल टॉप ट्रिपल बॉटम दिखना चाहिए, ना तो आपको हेड एंड शोल्डर वगैरह दिखना चाहिए, कुछ नहीं दिखना चाहिए, सिर्फ डबल टॉप। वही सिस्टम हमारे लिए वही सही है, क्योंकि जितना अभी तक हम मार्केट को समझ पाए हैं, जितना जान पाए ना, यहाँ पर एक ही सिस्टम को, एक ही सिस्टम को मास्टर करने के लिए पाँच पाँच से छः छः साल लग जाते हैं लोगों को। लेकिन फिर वो सिस्टम भी होना चाहिए, ऐसे ही नहीं हम किसी भी सिस्टम के ऊपर पाँच साल और छः साल लगा देंगे। सिस्टम कम से कम ऐसा हो जहां से हमारे लिए प्रॉफिट निकले, सिस्टमेटिक वे में निकले। ये भी नहीं कि तीन दिन निकला चौथे दिन लॉस, फिर तो किसी काम का नहीं रहना, आप चाहे जितनी मेहनत कर लो। मन में मालूम होना चाहिए कि हम किस तरह के स्ट्रक्चर मार्केट में फाइंड करने जा रहे हैं। स्ट्रक्चर्स कितने तरह के होते हैं, या तो हम एक नॉर्मली जो होगा आपका हॉरिजॉन्टल लाइंस के थ्रू होगा, है ना? नहीं तो फिर इस तरह की ट्रेंड लाइन के थ्रू होता है, ऐसे इसी तरह के स्ट्रक्चर्स निकलते हैं। अभी इन स्ट्रक्चर्स को आप साइड में लगा दो। अभी जो मन में एक पिक्चर, एक इमेजिनेशन बना लो कि हमें इस तरह के सपोर्ट्स चाहिए, मतलब जो लेवल आप ड्रॉ करोगे वो लेवल्स कुछ इस तरह के होने चाहिए, इस तरह के। जो लाइन आप ड्रॉ करोगे मार्केट वहां पर इस तरह से सपोर्ट लेनी चाहिए, इसी तरह से सपोर्ट लेगी। अब यहां से अगर हम लोग रेजिस्टेंस देख लें तो प्राइस आप जो लाइन आप डाल दोगे चार्ट के ऊपर कुछ इस तरह की लाइन होगी आपकी, ये वाली। ये इमेजिनेशन ये क्लियर होनी चाहिए, आपके माइंड में पिक्चर क्लियर होनी चाहिए कि एक ऐसी लाइन हमको ड्रॉ करनी है जिसको मार्केट रिस्पेक्ट करे। रोज रोज कोई स्टॉक ट्रेड नहीं होता। एसीसी अगर हम आज ट्रेड करें तो जरूरी नहीं कल हम एसीसी को ही ट्रेड करेंगे, वो लेवल पर आएगा तब हम ट्रेड करेंगे। अक्सर तो ये होता है ना कि किसी भी एक चार्ट को, जैसे अपने उसमें उसका ले लीजिए आप, क्या बोलते हैं, bank nifty, nifty का एक ही ट्रेड, एक ही चार्ट को रोज ट्रेड किया जा रहा है, कहीं से लॉजिक बन रहा है, रोज ही रोज ट्रेड हो रहा है, एक ही चार्ट रोज ट्रेड हो रहा है, एक ही चार्ट रोज ट्रेड हो रहा है। फिर एक्सपीरियंस, फिर उस लेवल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जब हमें एक ही चार्ट ट्रेड करना है, फिर उस लेवल का एक्सपीरियंस आपके पास होगा तब तो आप काम कर लो, वरना जितना हम समझ पा रहे हैं बहुत ज़्यादा, मतलब चार साल पाँच साल मार्केट को देने के बाद में फिर आप उस लेवल तक पहुंचते हो कि आप nifty bank nifty को ट्रेड करो। इस तरह का पिक्चर, इस तरह का price action आपके पास हो तो ही काम करना आप, ठीक। इसको मन में बैठा लो। बहुत सारे आपको इसके बहुत सारे एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे, बहुत। अब वापस से बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर <clears throat> मदर कैंडल के अकॉर्डिंग सबसे पहली एक ये कैंडल बनेगी और दूसरी हमारी एक ये कैंडल बनेगी। मदर कैंडल के बारे में तो सभी को मालूम होगा ना, ये हमारा हाई हो गया, एक ये हमारा लो हो गया, ठीक है। अब देखिए अप साइड होती है हमारी रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस पॉइंट, और ये है हमारा सपोर्ट एरिया, सपोर्ट पॉइंट, ठीक है। ये दो चीजें हुई। अच्छा, इसमें फर्स्ट वाली जो कैंडल होती है नॉर्मल, कि इसकी जो हाइट है, सेकंड वाली कैंडल का हाई और सेकंड वाली कैंडल का लो फ़र्स्ट वाली कैंडल के हाई और फ़र्स्ट वाली कैंडल के लो के अंदर होना चाहिए। नॉर्मली जिनको नहीं मालूम मदर कैंडल उनके लिए। फ़र्स्ट वाली कैंडल हमारी बड़ी होती है और सेकंड वाली कैंडल हमारी छोटी होती है। क्लियर ना? फ़र्स्ट वाली कैंडल के हाई एंड लो के अंदर ही सेकंड वाली कैंडल का हाई और लो खत्म हो जाता है। मतलब कि फ़र्स्ट वाली कैंडल के बाहर प्राइस नहीं निकल पाता है, जिसको कि हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में मदर कैंडल बोलते हैं। और इस छोटी वाली कैंडल को बोला जाता है बेबी कैंडल। ठीक? छोटी सी चीज़ है, नॉर्मल, बहुत ज़्यादा इसमें वो करने की ज़रूरत नहीं है, सबको मालूम ही होगा। अब देखिए, इसको, इसका एक्चुअली हम लोग जो यूज़ करते हैं वो हायर टाइम फ्रेम के ऊपर मार्किंग के लिए करते हैं। How to clear your view. जब भी जब भी आप देखोगे प्राइस हमारा अप साइड की तरफ़ है तो आपको क्या करना है, बाई। जब भी आप देखोगे प्राइस आपका सपोर्ट पर है तो आपको क्या करना होगा, सिर्फ़ शॉर्ट। आप ब्रेक इनसाइड ट्रेड नहीं करोगे, यहाँ से प्राइस बाहर निकलेगा आप तभी ट्रेड मारोगे, यहाँ से प्राइस नीचे निकलेगा आप तभी ट्रेड मारोगे। अभी देखिए सिर्फ हम लोग प्राइस पर ही हैं, यहाँ पर अभी वॉल्यूम पर नहीं पहुँचे हैं। एक बाई और एक शॉर्ट। तरीका क्या होता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का कि आपको ब्रेकआउट, एक ब्रेकआउट होता है और एक होता है break in, break outside और break inside. Trade break inside भी होता है और ट्रेड ब्रेक आउटसाइड भी होता है। ब्रेक आउटसाइड थोड़ा सा इजी होता है, इजी कहना गलत होगा, मतलब ब्रेक इन साइड में ट्रेड करने के जब हम कंपेयर करेंगे ब्रेक इन साइड से तो ब्रेक आउटसाइड थोड़ा सा इजी होता है। ये पहला रीजन है कि ब्रेक आउटसाइड को ट्रेड करो आप। दूसरा एक सबसे बड़ा रीजन है ब्रेक आउटसाइड में ही ट्रेड करने का, ताकि आपका व्यू क्लियर रहे, ये व्यू आपका क्लियर रहे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इस सिस्टम से जो भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे उसमें आप ब्रेक इनसाइड नहीं कर सकते, कर सकते हो, लेकिन पहले ब्रेक आउटसाइड में ज्यादा से ज्यादा ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेना आप। व्यू क्लियर रहे इसका ये मतलब होता है। हाँ जीवन जी, ब्रेकआउट में मूव तो बढ़िया मिलता ही है, यही कुछ रीजंस है ना कि ब्रेकआउट साइड को प्रीफर किया जाता है। दूसरा जो हमने बताया व्यू क्लियर रहने का, जिसमें अब प्राइस आप मान के चलिए आपका इस वाली जगह पर ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, तो अब आप ये ना सोचो यार प्राइस तो यहाँ पर है, अब क्या करें, यहाँ से हम बाई करें सेल करें क्या करें, अच्छा चलो ठीक है प्राइस ऊपर जा रहा है बाई कर लेते हैं, नहीं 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 नीचे गिर गया शॉर्ट मार देते हैं। पता चला आप दिन भर में चार से पांच ऑर्डर एक ही स्टॉक के अंदर लगा के बैठे हुए हो और आखिरी में फिर लॉस के अंदर, लॉस में निकल रहे हो। करो लॉस करो, लेकिन बाई साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करके लॉस मत करना, सिर्फ सेल साइड की तरफ ट्रेड करके लॉस रिजर्व करना अपना। समझ में आया ना? व्यू क्लियर रखना कि हमें जब प्राइस नीचे की दिशा में होगा, यानी कि जब ये सपोर्ट पर है तो हमें सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करनी है, प्राइस जब हमारा रेजिस्टेंस पर है तो यहाँ से हमें सिर्फ बाइंग करनी है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। अपना दिमाग मत लगाइएगा इसके अंदर, दिमाग मत लगाइएगा का मतलब ये कि यहाँ पर बैठ करके कंफ्यूज मत हो जाइएगा आप कि बाई करें सेलिंग करें, बाई चलो चलो ठीक बाई से, सेल सेल करें, जहाँ सेल कर देते हैं, अब यहाँ से आपने सेल कर दिया, ये मत करना। होता है ये आपको मालूम होना चाहिए कि ब्रेक इन साइड भी ट्रेड होता है, लेकिन मत करना। अगर व्यू क्लियर करने में प्रॉब्लम हो रही है कोई और है तो सिंपल सी चीज मत करना, ठीक है ना। ये तो हो गया अपने प्राइस का। दूसरा आता है वॉल्यूम। देखिए ये सारी चीजें class में बताते हैं, जैसे जीवन जी हैं, शोभना जी होंगी class में, सबको बता रखा है ये। आप देखिए वॉल्यूम्स का क्या उसमें रोल होता है। प्राइस के मूव होने के लिए दो चीजें जरूरी होती हैं, सॉरी एक चीज जरूरी होती है, वो है वॉल्यूम। किसी स्टॉक के अंदर अगर वॉल्यूम नहीं आ रही तो इसका मतलब उसके अंदर मूव नहीं हो रहा है। मूव अगर उस स्टॉक को होना है तो सिंपल सी चीज है, उसके अंदर ट्रांजैक्शन होंगे। अगर ट्रांजैक्शन हो रहे हैं तो ये हमें शो कहां पर होता है कि वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स दिख रही हैं, उसके अंदर वॉल्यूम आ रही है। कुल मिलाकर के अगर वॉल्यूम्स आ रहे हैं तो इसका मतलब उसके अंदर ट्रांजैक्शन चल रहे हैं, प्राइस का move up and down, up down, up down हो रहा है। सिंपल सी चीज। अब इसमें वॉल्यूम का देखिए क्या रोल प्ले होता है। मान के चलिए फर्स्ट वाली कैंडल है, फर्स्ट डे वॉल्यूम आती है हमारी कम और सेकेंड डे हमारी वॉल्यूम हो जाती है ज्यादा। ये इंक्रीजिंग वॉल्यूम है, यानी कि प्रीवियस डे से ज्यादा की volume, previous to previous day से ज्यादा की वॉल्यूम प्रीवियस डे में आ गए, समझे ना। ये प्रीवियस डे की कैंडल है, प्रीवियस टू प्रीवियस डे की, और ये वाली कैंडल हमारी प्रीवियस डे की। और हमें ट्रेड कब करना है? करेंट मार्केट में, मतलब आज के दिन हमें ट्रेड करना है, ठीक। प्रीवियस डे की वॉल्यूम कम है and previous to previous to previous day की वॉल्यूम कम है एंड प्रीवियस डे की वॉल्यूम ज्यादा है।
साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग या फिर इसके पीछे की जो मेंटेलिटी होती है वो ये है कि एक कैंडल एक कैंडल जिसमें जो कि काफ़ी बड़ी कैंडल है और उसकी वॉल्यूम आती है कम, एक कैंडल जो कि छोटी सी कैंडल है और उसकी वॉल्यूम आती है ज़्यादा, तो इसका मतलब क्या है कि इस वाली कैंडल के अंदर की जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है। आपको क्या लगता है क्या होगा? जबकि हमें एक दिन पहले ही मालूम है कि इसके अंदर वॉल्यूम के स्ट्रक्चर तो फॉर्म हो चुके हैं, वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया है, यानी कि प्राइस अब इस वाली रेंज के अंदर, या आपकी जो पूरी रेंज बनी है ना, इस रेंज के अंदर रुका हुआ है। यहाँ पर एक बॉक्स के अंदर पावर सारी की सारी रुक रही है, जमा हो रही है। अगर प्राइस ने इस वाले लेवल का ब्रेकआउट किया तो क्या होगा? एक्सपेक्टेशन है ना कि प्राइस भागा, अगर ऊपर की तरफ निकला तो ऊपर चला जाएगा, और या फिर नीचे की तरफ निकलता है तो फिर नीचे की दिशा, नीचे की दिशा में मूव हो सकता है, है ना। मतलब वॉल्यूम्स प्रीवियस डे से ज्यादा हैं, बट प्राइस का जो स्ट्रक्चर बना है वो प्रीवियस डे से कम है, और प्रीवियस टू प्रीवियस डे में वॉल्यूम्स कम है और प्राइस का जो कैंडल बन रही है वो बड़ी कैंडल बन रही है। हम लोग एक काम करते हैं, फर्स्ट वाली कैंडल का हाई एंड लो मार्क कर लेते हैं। इसके बाद का स्ट्रक्चर आपको मालूम है कि या तो हम लोग ब्रेक आउटसाइड ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे अप में, या ब्रेक आउटसाइड ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे डाउन में। सिर्फ तो ये वाला ब्रेक इन साइड में ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। ये हायर टाइम फ्रेम की आपकी एनालिसिस हो गई। इसके बाद में आता है लोअर टाइम फ्रेम, है ना। लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कैसे करेंगे, ये आपका लोअर टाइम फ्रेम बहुत आसान है। अच्छा, ये अभी हमने जो चीज़ बताई ना वॉल्यूम ऑफ प्राइस की, ये एक मेथड होता है प्राइस को मार्क कर लेने का। मार्किंग हम लोग ऐसे ही करेंगे। इसके बाद में जो एक टास्क बचता है प्राइस की रीडिंग करने का, रीडिंग करने की वो जो स्किल है ना वो प्रैक्टिस से ही आएगी, और थोड़ी बहुत टेक्निक्स होती है जिसका यूज हम लोग करते हैं। कैसे कैंडल टू कैंडल रीड किया जा रहा है, किस तरह से कैंडल से कैंडल को हम लोग पढ़ रहे हैं। अभी आगे जब हम एग्जांपल देंगे चार्ट के ऊपर तो वहाँ पर आप देखिएगा। तो यहाँ पर हमारा हमारा काम खत्म नहीं होता है कि एक कैंडल में बड़ी देख ली, एक कैंडल छोटी देख ली, इसको मार्क कर लिया और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। नहीं, यहाँ से तो काम शुरू होता है। मार्किंग करने के लिए हमें एक सॉरी प्राइस को रीड करने के लिए हमें एक प्लेस मिल गया, एक जगह मिल गई, हमें यहीं से प्राइस को रीड करना है। ओके, अब यहाँ से अपनी रीडिंग स्टार्ट कीजिए। वो रीडिंग आपकी लोअर टाइम फ्रेम पर भी हो सकती है, वो रीडिंग आपकी हायर टाइम फ्रेम पर भी हो सकती है। लोअर टाइम फ्रेम के अंदर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है अपना, तो फिर यहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, एंट्री लेने के लिए सिंपल, जो सबसे सिंपल यूनिवर्सल है, काम करता है, वो है mother candle. Lower time frame पर भी मदर कैंडल।
लोअर टाइम फ्रेम पर भी मदर कैंडल। बाकी इसके अलावा तो बहुत छोटी चीज़ का तो इतना यूज़ भी हम लोग खास नहीं करते हैं मदर कैंडल का, है ना। लेकिन एक जो सबसे सिंपल चीज़ है, इसको समझने में ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा, मदर कैंडल के थ्रू आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। बाकी एंट्री लेने के लिए कितना, एक दो तीन चार, चार टेक्निक्स हैं। वॉल्यूम वाली मिला दे तो पाँच, नहीं हाँ चार टेक्निक, वॉल्यूम वाली मिला करके चार टेक्निक हो जाती हैं। तो लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्री लेने के लिए mother candle, higher time frame पर मार्किंग करने के लिए मदर कैंडल। आई होप कि समझ में आया होगा ये सब कुछ आपको। अब यहाँ तक हम लोग आ गए थे, हायर टाइम फ्रेम के ऊपर मार्किंग आपको समझ में आई और प्राइस एक्शन का एक पूरा जो स्ट्रक्चर था वो हमने आपको बताया कि प्राइस आपका बनेगा इस तरह से, ये वाला, और जो वॉल्यूम का स्ट्रक्चर बनता है वो ये होता है, पहली की कम होगी और दूसरे की ज़्यादा होती है। कैंडल के कलर कुछ भी हो सकते हैं, आपकी ये रेड भी हो सकती है, ये ग्रीन भी हो सकती है, है ना, या फर्स्ट वाली भी आपकी ग्रीन हो सकती है, फर्स्ट वाली सेकंड वाली आपकी रेड हो सकती है, दोनों ही ग्रीन और रेड हो सकती है, मैटर नहीं करता। सिर्फ वॉल्यूम का ये स्ट्रक्चर मैटर करेगा और प्राइस का जो सिम्टम हमने आपको बताया कि मदर कैंडल फॉर्म होगी तो वो मदर कैंडल रहेगी। बाकी कुछ ऐसा bullish mother candle, bearish mother candle ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट होता नहीं है। जितना अभी तक हम ऑब्जर्व कर पाए या जो हमारी समझ रही है तो हमने देखा नहीं। बेरिश मदर कैंडल ऊपर की तरफ भी ब्रेक होकर के बड़ा मूव दिखाती है और बेरिश बुलिश कैंडल नीचे की तरफ मूव होकर के भी नीचे भी अच्छा मूव दिखाती है। ये चीज़ क्लियर हो गई ना। अब इसमें होता क्या है कि प्राइस के अंदर क्योंकि फर्स्ट वाली कैंडल के अंदर काफ़ी बड़ा एक क्वांटिटी होल्ड की जाती है, रुकती है यहाँ पर, तो जो फर्स्ट वाली हमारी कैंडल होती है इसका लो एक बहुत अच्छा सपोर्ट बनता है और हाई एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस बनता है। इस वजह से आगे चल करके जो आप देखते हो ना, कई दिन तक मार्केट इसी रेंज के अंदर रुकती है, यहीं पर ही रुकती है, मे बी बाहर तक जाएगी और फिर से ही अंदर की तरफ आ जाती है, है ना। अब ऊपर की तरफ गई तो यहाँ विक बन जाएगी आपकी, फिर से इस तरह से आपको दिखे। कई कई तो स्टॉक ऐसे होते हैं कि हफ्तों एक ही रेंज के अंदर फंसे रह जाते हैं, एक ही एक ही रेंज के अंदर रुक जाते हैं। तो ज़रूरी नहीं है, ये मैं इसलिए आपको बता रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि प्राइस अगर इस दिन आपने एक मदर कैंडल मार्क कर ली है तो नेक्स्ट डे वो ब्रेकआउट कर ही दे। पॉसिबिलिटीज आर वेरी हाई कि प्राइस ब्रेकआउट करेगा, लेकिन नेक्स्ट डे ही करेगा ये ज़रूरी नहीं है, कर सकता है, है ना। अभी एग्जाम्पल भी जब देखेंगे ना तो अब देखो कई सारे स्टॉक्स ने नीचे की तरफ ब्रेकआउट मारा है, ठीक है ना। अब ये तो हो गया हमारा हायर टाइम फ्रेम। इसके बाद में एंट्री लेने के लिए सिंपल हमें काम करना है कि प्राइस जब हमारे, ये तो मालूम है ना कि प्राइस में यहाँ से हम लोग बाई करेंगे, यहाँ से हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे, शॉर्ट करने से पहले यहाँ पर एक कंफर्मेशन एक छोटी सी हम लोग लेंगे मदर कैंडल की। इस जगह पर मदर कैंडल के फॉर्मेट्स फॉर्म होने देंगे और जैसे ही प्राइस नीचे निकलेगा हम ट्रेड मारेंगे। या फिर इसके अप साइड की तरफ जब हमें मालूम है कि हम बाई करेंगे तो यहाँ पर जैसे ही मदर कैंडल फॉर्म होगी और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ब्रेकआउट मारेगा, हम यहाँ से अपना बाई साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे और जो स्विंग होगा वो हमारा स्टॉप लॉस बनेगा। टारगेट आपको जो भी आप लगाना चाहो money managment के अकॉर्डिंग वन टू टू या थ्री वो आप लगा सकते हो, रख सकते हो। लग रहा है कि नहीं वन टू थ्री लगाएंगे, वन टू टू लगाएंगे तो उस हिसाब से लगाइए। बाकी कोशिश ये करिएगा कि जो स्टॉप लॉस आप लगा रहे हो या स्टॉप लॉस जो लगाने की कोशिश कर रहे हो वो 0.6 या 7% से बड़े नहीं होने चाहिए, ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस मत लगाइएगा। ओके चेतन माइक म्यूट कीजिए अपना।
Hello sir.
चेतन साहब बोलिए।
हेलो।
जी चेतन बोलिए।
हाँ सर, तो, अ, हाँ हाँ सर, जब आप चार्ट ओपन करते हैं ना सर।
हम्म।
हेलो।
हाँ हाँ बोलिए, आवाज़ आ रही है।
हेलो। हाँ सर, आवाज आ रहा है मेरा?
हम्म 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 हम्म, बोलिए बोलिए।
हाँ, जब आप चार्ट ओपन करते तो प्लीज एक डे सेपरेटर लगाया कर रहे हो कि हमें समझ में आए कि कौन से दिन में क्या हुआ था, वो समझ में नहीं आता फिर डे सेपरेटर नहीं लगाने की वजह से।
ओ वो जो डे ब्रेक करने के लिए लगाते हैं वो हमको डिस्टर्ब करता है बहुत, इसलिए उसको हटा दिए हैं।
मतलब सर नो प्रॉब्लम। मुझे अ, हो, होता क्या है, अगर पि- पिछले दिन में मदर कैंडल फॉर्म हुआ है तो वही कैंडल हमें रेफर करना है आगे जाके।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ वही करेंगे।
Okay sir, okay, thank you.
वो जो आप डे को सेपरेट करने के लिए लाइन लगाने को बोल रहे हो ना, वो हमें डिस्टर्ब करती है थोड़ी, तो फिर हम उसको हटा दें।
Okay sir, okay, no problem.
इवन कोई भी लाइन हमारे चार्ट पर नहीं है, मतलब ही नहीं होता उससे। हमें बस प्राइस से, कैंडल से और ये भी ये जो वॉल्यूम होती है ना छोटी सी, इससे मतलब होता है, तो सारा काम हो जाता है अपने इससे। अब चलिए एग्जाम्पल लेते हैं, जो भी चीज़ें हमने बताई देखिए उसको एग्जाम्पलेट करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले जीएमटी का ये चार्ट है, ये कल की class में हमने, कल की, कल परसों की class में हमने ड्रॉ किया था, है ना। ये एक्चुअली ये सपोर्ट पॉइंट है, जो भी हम बोल रहे थे ना कि एक स्ट्रक्चर, जब आप आंख बंद करो, आंख बंद करने का मतलब जब आप सोचो कि किस तरह का प्राइस स्ट्रक्चर हमें फाइंड करना है, तो पिक्चर क्लियर हो भाई, सीधी सी बात है, पिक्चर क्लियर हो कि करना क्या, देखना क्या है, है ना। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम लोग ये लाइन मार्क करें तो क्या आपको देखने से लग रहा है कि ये एक रेजिस्टेंस एरिया बन रहा है, या फिर यहाँ से इस वाली जगह से आगे तक ये एक सपोर्ट पॉइंट बन रहा है मेरा। आपको देखने से क्या लग रहा है? ये किसी से पूछने की जरूरत ही नहीं कि हमने सही मार्क किया गलत मार्क किया। आपको आपको देखने से क्या लग रहा है? नहीं कह सकते हम लोग कि यहाँ पर ये काफी अच्छा रेजिस्टेंस एक ले रहा है, इस वाली जगह से भी रेजिस्ट हो रहा है। अगर ऊपर की तरफ निकला तो क्या होगा?
या फिर प्राइस जिस लेवल पर हमारा सपोर्ट ले रहा है, लाइक यहाँ पर देखिए सपोर्ट लिया जा रहा है, है ना, ये वो चीज़ है जो पिक्चर की हम आपसे बात कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए प्राइस सपोर्ट ले रहा है, अगर प्राइस इसके नीचे निकला तो क्या होगा, इस जगह पर क्या हो सकता है, मे बी ये भी पॉसिबिलिटीज हैं कि इस जगह पर जो हमारे टारगेट्स हों वो कंप्लीट हो चुके हों। अगर नहीं कंप्लीट हुए हैं तो मे बी यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस चला गया है ना। लेकिन ठीक ठाक मूव दिखा दिया था कल, उसमें देखा ढाई तीन परसेंट का मूव है। और अभी प्राइस क्या किया ना, वापस से टर्न हो गया ऊपर की तरफ, एक ब्रेकआउट नीचे की तरफ दिखा, फिर ये ऊपर की तरफ चलेगा और अभी ये कहाँ है, अपसाइड में। और फिर से class खत्म हो जाने के बाद में जीएमटी के चार्ट उठा करके प्रैक्टिस करिएगा इसकी, देखिएगा क्या होता है। पॉसिबिलिटीज हैं कि प्राइस आपका मूव हो जाएगा यहाँ से ऊपर की तरफ, एक अच्छा मूव दिखा देगा। अगर वॉल्यूम्स ठीक ठाक आती रही और मूवमेंट हुआ तो प्राइस ऊपर चला जाएगा, ऊपर भाग जाएगा ये, समझ रहे हैं ना। तो ये ऊपर भाग जाएगा या नीचे चला जाएगा, या यहाँ पर ये फेक ब्रेकआउट, हम इसको फोकस में नहीं लाना चाह रहे हैं, या ये सारी चीज़ें अपना मोटिव नहीं बताने का। हमारा जो सबसे बड़ा मोटिव है कि ये जो पिक्चर जीएमटी के अंदर बन रही है, आपको यही पिक्चर जो भी चार्ट आप ट्रेड करने के लिए उठाओ, आपको बस मालूम हो कि इस तरह की, इस तरह का प्राइस एक्शन आपको फाइंड करना है मार्केट में। सिंपल सी चीज़ फाइंड करो आप, ब्रेकआउट पर ट्रेड मारो, ब्रेकआउट इन साइड में ट्रेड थोड़ा सा कम करके ब्रेकआउट में ट्रेड मार दो। जो भी कंफर्मेशन है आपके, आपको कंफर्मेशन लोगे, ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, सिंपल सी चीज़ है, है ना। एक चीज़। दूसरा आईओसी का एक चार्ट देखते हैं हम लोग। आईओसी अपने पास आया था चार जनवरी को। आईओसी, हाँ शिव जी ने दिया था, आईओसी था अपना। आईओसी फोर्थ ऑफ जनवरी को ये स्टॉक फिफ्टीन मिनट्स। अच्छा इसको देखिए आप डे टाइम फ्रेम पर लगाते हैं। देखिए चार जनवरी की कैंडल को हम लोग अगर मार्क करें यहाँ पर, ये देखिए एक दो, क्या हुआ है नेक्स्ट, ये देखिए बस एक कैंडल, इसके बाद में वॉल्यूम इंक्रीज हो गई और प्राइस आपका आपके रेंज के अंदर रहेगा। हमें करना क्या है, सिर्फ ब्रेकआउट, ब्रेकआउट में ट्रेड मारेंगे, ब्रेक इनसाइड ट्रेड नहीं करेंगे। कंफर्मेशंस के लिए मदर कैंडल की हम कंफर्मेशंस लेंगे कि प्राइस हमारा रेजिस्टेंस पर जा करके रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, इसका मतलब कि हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब फाइव मिनट पर अगर आपको एग्रेसिव ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो आप यहाँ पर एग्रेसिव ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, किसी तरह की कोई कंफर्मेशंस नहीं लेनी है तो मत लो फिर, और नहीं तो फिर अगर कंफर्मेशंस का वेट करना तो फिर इसी जगह पर आपको अपने कंफर्मेशंस के वेट करने होंगे। जैसे कि ये है हमारा नाइन फिफ्टीन की लास्ट ट्रेडिंग सेशन, यानी कि फ्राइडे का जो सेशन है ट्वेंटी थर्ड सिक्स ऑफ जनवरी।
सिक्स जनवरी की ये वाली, ये दिन है अपना छः जनवरी का, फ्राइडे का। और इसके पहले हमने मार्किंग की कौन सी कैंडल की है, फोर्थ ऑफ जनवरी को। अब देखिए प्राइस आपका एक रेंज में रुका हुआ है ना, लोज हाइज, इसके बाद में फर्स्ट वाली कैंडल के पास में प्राइस यहाँ से पहुंचा, प्रीवियस कैंडल के हाई को इसने ब्रेक किया, प्रीवियस कैंडल का मतलब प्रीवियस डे के हाई को। यहाँ पर देखिए प्राइस ने हाई को ब्रेक किया, ब्रेकआउट से पहले आपको ये सिम्टम्स नजर आ जाते हैं। अच्छा, ये सारी चीजें ना माइन्यूट प्राइस एनालिसिस के अंदर आती हैं कि आप जब कैंडल्स को रीड करते हो छोटे छोटे टाइम फ्रेम पर। अब देखिए आप बहुत इस बहुत अच्छा लगता है, मज़ा आता है ये सारी चीज़ें रीड करने में। मज़ा कब आएगा? अब हम लोग लॉस करेंगे तो थोड़ी ना कहेंगे कि यार बहुत अच्छा लगता है, मज़ा आ रहा है, हम लो, रो, रोज़ रोज़ लॉस कर रहे हैं। मज़ा इन द सेंस कि प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ना, अभ्यास करना पड़ेगा। एक टाइम के बाद जब आप प्रॉफिट में आते हो तो उसके बाद में फिर प्राइस एनालाइज करने में मज़ा आता है। वरना ऐसा क्या है, ट्रेडर की लाइफ ना बहुत डिप्रेस्ड होती, बहुत डिप्रेस्ड होती है। आपको क्या लग रहा है, हम इक्विटीज़ वगैरह ट्रेड कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम जिस चीज़ की आगे की तरफ अगर प्रैक्टिस करें तो वहाँ पर क्या हमें सक्सेस ही मिल रही है। हम जो चीज़ सीखना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं, उसमें भी कहीं ना कहीं हम गिरते हैं, फिर संभलते हैं, फिर गिरते हैं, फिर संभलते हैं। तो सारी चीज़ें अभी हम इक्विटीज़ को थोड़ा बहुत करने लग गए, लेकिन जब नहीं कर पाते थे, जब हम सीख रहे थे तो मालूम है, मतलब ऐसा होता था, हम और शिवजी दोनों लोग मार्केट बंद हो जाने के बाद में कल क्या करना है इसकी डिस्कशन हम हम लोगों का स्टार्ट हो जाता था चार बजे से। यकीन नहीं मानोगे आप, चार बजे से लेकर के छः सात बजे तक हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। घर में वाइफ लोग बोलते थे कि कहाँ लगे पड़े हो आप लोग, वो उधर से उनकी वाइफ खींच रही, मम्मी खींच रही, इधर से हम लोगों के मम्मी पापा वाइफ वगैरह सब लोग। लेकिन एक वो होता है ना, करना है यार, कुछ कुछ करना है, चला करती थी सारी चीज़ें। रात में नींद नहीं आती थी, रात में दो दो बजे तीन तीन बजे तक हम लोग बैठ करके प्रैक्टिस कर रहे हैं। हम इवन ये होता था हम सो जाते थे और शिव जी बैठ करके जगा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कौन सा चार्ट हमने बोला था खोलने के लिए, आ, कौन सा बोला था, हम भूल गए, अब हम अंदाज़ा लगा रहे हैं, अच्छा कौन सा बोला था, अब एशियन पेंट, अच्छा एशियन पेंट बोला था और उन्होंने बोला है रिलायंस, पकड़े जाते थे। ये सब होता था। मतलब ये हम इसलिए बोल रहे हैं ना कि दो तीन ट्रेडर्स लोग आपस में बैठ करके प्रैक्टिस करें, ये सारी चीज़ें करें, तो इतना प्रेशर होता है, आप समझ नहीं सकते हो। मार्केट खत्म हुई, उसके बाद में अब क्या करना है, इसके ऊपर डिस्कशन स्टार्ट। लॉस हो गया, उसको भी लेकर के बैठे हुए हैं, नींद नहीं आती थी रात रात भर, यार लॉस हो गया, कल क्या करना है, लॉस ही करना है, लॉस रिकवर करना है, प्रॉफिट में आना है, क्या करें, कैसे करें। तो इतना प्रेशर का काम होता है।
ये सारा प्रेशर हम लोग भूल जाते हैं जब हमें प्रॉफिट्स होने स्टार्ट होते हैं। बट प्रॉफिट होना आपको कैसे स्टार्ट होता है? जब आप एक सिस्टमेटिक वे में आते हो काम करने के लिए। अदरवाइज बहुत मुश्किल होता है काम करना। अगर आप एक फोकस के साथ एक वे में आगे की तरफ नहीं बढ़ोगे ना तो बहुत मुश्किल हो जाता है काम करना। समझ रहे हैं? तो अभी जो हम बोल रहे थे ना कि ये सारी चीज़ें करने में बड़ा मज़ा आता है, वो ऐसे नहीं मज़ा आएगा आपको। जब तक आपको लॉस हो रहा है तब तक मज़ा नहीं आएगा। हाँ, सारा दर्द सारी तकलीफ आप भूल जाओगे जब एक बार आप प्रॉफिट में आते हो, तब मज़ा आने लगेगा फिर धीरे धीरे। वही चीज़ हम बोल रहे हैं। अब देखिए जैसे प्रीवियस डे का हाई इसने मार्क किया, यहाँ से प्रीवियस डे का हाई ब्रेक किया, यहाँ से प्रीवियस डे का हाई ब्रेक कर दिया इस वाली जगह से। कौन सी कैंडल है ये? हमारी 915 की फर्स्ट वाली कैंडल, इसने हाई ब्रेक कर दिया। अब आप देखिए एनालिसिस कीजिए यहाँ पर क्या हो सकता है, इसको मार्क कर दें। ये दो लाइन से देखिए, ये फर्स्ट वाली जो लाइन है अपनी ये प्रीवियस डे का हाई है और जो सेकंड वाली हमारी लाइन है ये मेन मदर कैंडल का हाई है। नाइन प्रीवियस डे का हाई 915 की कैंडल ने ब्रेक किया, इसके बाद में 915 का हाई भी मार्केट यहाँ से ब्रेक कर रही है और इसके बाद में क्या हुआ, प्रीवियस डे यानी कि जो मदर कैंडल हमारी बनी है उसका भी हाई यहाँ से ब्रेक हो गया। नहीं लग रहा आपको कि 915 का लो मार्केट रोक रही है और हाइज लगातार ब्रेक होते चले जा रहे हैं, और जैसे ही प्राइस ने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, अब यहाँ पर आप लोग आपकी एंट्री के कंफर्मेशंस आपको लग रहा है यहाँ पर अगर ट्रेड एग्जीक्यूट हमारा हमें करना है तो हम क्या करेंगे ना, सिंपल वे में आप इस मदर कैंडल को मार्क कर लो। यह है ना मदर कैंडल, मार्क करो आप। जब प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल जाए तो जो स्विंग आपका लग रहा होगा वहां पर आप अपना स्टॉप लॉस लगा दो और जो भी आपका target area one is to two, one is to three जो भी आपको लेना है आप यहाँ से लेकर के चुपचाप बाहर निकल जाओगे। टारगेट पॉइंट जो अभी आपका रहेगा, टू लेना है आप टू लेकर के निकलो, थ्री लेना है थ्री लेकर के निकलो। स्टॉप लॉस ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, इतनी सी चीज बस याद रखनी है। ये समझ में आया ना सारी चीजें? एक बार देखें फिर से आपको बताएं। ये डे टाइम फ्रेम पर हम लोग आ गए। फोर्थ की कैंडल का हमने हाई यहाँ पर मार्क किया था, जो ब्लैक वाली हमारी कैंडल बनी थी, ये वाली कैंडल। सेकंड डे वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया था बट प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हुआ था, प्राइस अप साइड की तरफ गया, इसलिए हमने हाई को मार्क किया है। अभी हम लोग आ जाते हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए प्राइस ने जब हमारे लेवल को ब्रेकआउट किया तो यहाँ पर मूव किस तरह के हुए, कंफर्मेशंस लेने आप यहाँ पर मदर कैंडल के अपने कंफर्मेशंस लो। ये वाली कैंडल हमारी बन गई दस बजे की कैंडल, दस बजे की कैंडल का आप हाई मार्क कर लो, प्राइस क्लोजिंग मार दिया, आप रिट्रेसमेंट पर अपनी एंट्री ले लो, स्विंग पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो, जो स्विंग बन रहा है वहीं पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो। कॉन्कोर, कॉन्कोर, कॉन्कोर हम लोग देख रहे थे, कॉन्कोर तो अभी भी रेंज के अंदर ही रुका हुआ है। जैसे कि कॉन्कोर में जो एक चीज़ बोल रहे थे ना कि प्राइस ब्रेकआउट नहीं करेगा जल्दी, ये देखिए, ये है एक और ये दो। कॉन्कॉर को अपनी वॉच लिस्ट में लगा लगा लो, ऐड करो। ब्रेकआउट मारेगा ना तो अच्छा मूव दिखाएगा। अब ये भी मतलब नहीं कि जब हम बोल रहे हैं ब्रेकआउट मारेगा तो यहाँ पर कुछ भी जो मर, मन में आया, जो मर्जी हुई, सारी क्वांटिटीज आपने भर दी। नायका, हाँ नायका देख सकते हैं मंडे के लिए राजेश जी। यहाँ पर देखिए प्राइस ने अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिखाया और एक रेंज के अंदर आपका प्राइस रुका हुआ है। यहाँ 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 वॉच लिस्ट में ऐड करो, आपको खुद देखने से लगेगा। अभी जो हम कॉन्फिडेंस की बात बोल रहे थे ना कि आप हमसे ना पूछो ये सही है या गलत है, किसी से ना पूछो, आप खुद देखो आपको क्या लग रहा है। प्राइस एक कैंडल के अंदर रुका हुआ है, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई हैं बट प्राइस इंक्रीज नहीं हुआ है। उसके सिक्स्थ की कैंडल आप देख लो, वहाँ पर भी वॉल्यूम इंक्रीज हो गई बट प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हुआ है। ब्रेकआउट हो जाए आप ट्रेड मार दो, लेकिन ब्रेकआउट साइड ही ट्रेड मारना, इनसाइड ट्रेड मत मारना। फिफ्टी परसेंट आपके चांसेस कम हो जाएंगे लॉस होने के, समझ रहे हैं। और ये बहुत छोटी चीज़ है, छोटी चीज़ का मतलब कि बहुत सिंपल सी चीज़ है जो हम आपको बता रहे हैं। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाओ, कोई देखिए अभी तक कोई सिग्नल नहीं है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, कुछ नहीं, बैठो आराम से बैठो, लेवल के नीचे निकले ट्रेड मार दो, कंफर्मेशन ले लेना अपना जो मदर कैंडल का हमने बताया है। नेशनल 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 एल्यूमिनियम है रेंज के अंदर है, इंडिगो रेंज के अंदर है, और आपका नेशनल एल्यूमिनियम था या रुकिए ओ एन जी सी हम आपको दिखाते हैं। ये तो रेंज के अंदर वाले हो गए। इंडिगो देखोगे आप तो वो भी रेंज के अंदर। इंडिगो को अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख लीजिए। इंडिगो हम एक सेकंड ओपन कर देते हैं। फैजल एक सेकंड रुकिएगा जरा। इंटीग्रल एविएशन और इंडिगो रेंज के अंदर ही है, ये हमें याद है। हम्म, ये देखिए वही कॉन्कोर वाला हिसाब किताब है इनका भी, है ना, रेंज के अंदर। इंडिगो भी ऐड कर लीजिए अपनी वॉच लिस्ट में, है ना, इसको उठा लीजिए आप। चार को ओएनजीसी के अंदर ट्रेड हुआ था, ओएनजीसी। ये सारी चीज़ें याद रहेंगी आपको। अब होता है ना कि जो क्या हम आपको क्या एग्जांपल दें, बहुत छोटी छोटी चीज़ें ना, अब याद रहेंगे। आप एक ही रास्ते से रोज़ घर जाओ, रोज़ ऑफिस जाओ, रोज़ रोज़ घर जाओ, रोज़ ऑफिस जाओ, तो आपको ये थोड़ी ना मालूम होता है कि आपको मुड़ना है या यहाँ पर स्पीड ब्रेकर है या यहाँ पर हमारी मंदिर है, मस्जिद है। वो याद नहीं, वो देखने की जरूरत नहीं पड़ती, तो मालूम है हमको वो है, वो वो एक तरह से हो जाता है, वो बस जाता है, आपको देखना नहीं पड़ेगा। ब्रेकर आने से पहले आप देखोगे नहीं ब्रेकर, मतलब मालूम है, लेकिन ब्रेकर आने से पहले आपका हाथ आप खुद ही ब्रेक लगा लेगा।
अब डॉक्टर्स डॉक्टर्स के पास जो इतने सारे उनके पास इक्विपमेंट होते हैं, इतनी सही दवाएँ होती हैं, अब हम और आप शायद इतनी दवाओं का नाम भी ना याद कर पाएँ। उनके पास उनको सैकड़ों दवाइयों के नाम रटे होते हैं, ये ले लो, फलाना ले लो, ढिमकाना ले लो। इतने सारे औजार होते हैं, वो सीजर उठा लो, वो कैंची, बीस तरह की कैंची, लेकिन जब हम लोग पास से देखने जाते हैं तो उनके पास जो पंद्रह तरीके, पंद्रह तरह की कैंची होती है ना, सबका अलग अलग तो नाम होता है। अब हम और आप याद नहीं कर पाओगे। तो वो जिस प्रोफेशन में है वो सारी चीज़ उसको याद है। अब ओ एन जी सी हमें क्यों याद है? हमें लास्ट टाइम ने देखा था इसको, अच्छा मौका दिया था इसने ट्रेड करने का, ओ एन जी सी में याद है। हमें मालूम है इंडिगो रेंज के अंदर रुका हुआ है, आईओसी ने ट्रेड एग्जीक्यूट करवाया था, वो मालूम है, याद है वो। कॉमन एक मूवमेंट होती है स्टॉक्स की। शिव जी का फेवरेट स्टॉक है आईसीआईसीआई बैंक और एक्सिस बैंक, हीरो मोटो का पता नहीं कितना पैसा बनाया शिव जी ने। वो है, वो एक है, वो कॉमन सी चीज़ है। जब आप डे वाइज या डेली डेली एक ही चीज़ को देखोगे, ट्रेड करोगे, तो वो समझ में आ जाता है, वो क्लियर हो जाएगा। हाँ, तो इसको देखो, एक सिस्टम बना लो अपना, ताकि आपको मालूम रहे कि कौन सा स्टॉक मेरे पास आया था, या उस दिन अगर ये स्टॉक नहीं चला था तो क्यों नहीं चला था, रीजन याद रहे उसका, है ना। अब ओ एन जी सी देखिए, जैसे यहाँ पर ये आपका सेकंड ऑफ जैन है, थ्री, इसका हम लोग क्या करते हैं ना, हाई और लो मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर ब्रेकआउट आपका आया था चार जनवरी को, चार फोर जनवरी को देखते हैं क्या हुआ था फाइव मिनट में। फोर जन, यहाँ पर देखिए फोर जनवरी को इस जगह पर ये बना आपके लेवल के पास में बन गए ना, बिल्कुल रेंज पर आपकी मदर कैंडल फॉर्म हुई है इसी जगह पर। बाकी मदर कैंडल के ब्रेक होने से पहले भी काफ़ी अच्छे स्ट्रक्चर्स हैं एंट्रीज के। इस मदर कैंडल को देखिए आप, ग्रीन वाली कैंडल के नीचे जैसे ही प्राइस निकला निकल गया, हो गया इनका। अब आपको क्या लेना है, one is to two, one is to three, जो भी है टारगेट आपका, आपकी मर्जी से आप अपना लगाओगे। हायर टाइम फ्रेम पर मार्किंग हमने आपको बताई, हायर टाइम फ्रेम से फिर लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के कैसे आप स्टॉक्स को लोअर टाइम फ्रेम पर जज करोगे ये हमने बताया। स्टॉक सेलेक्ट करने के लिए हम आपको देंगे कि स्कैनर, उस स्कैनर से आप निकालोगे अपने लिए स्टॉक। स्टॉक कैसे निकलेंगे वो भी हमने आपको बता दिया। स्कैनर ले लो, स्कैनर से निकालो। कुल मिलाकर के कोशिश करो कि जब आप ट्रेड करो तो आपके पास एक प्रॉपर लॉजिक हो किस तरह से काम करना है। आपका खान साहब माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
सर ये जैसा अभी इसमें ओएनजीसी का आपने बताया ना सर चार्ट तो इसमें मदर कैंडल या एग्जैक्ट जी हाँ सर।
ओ एन जी सी। हम्म
और आईओसी में भी जैसा जो आपने सिक्स का सिक्स जैन का जो बताया तो फाइव फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे तो वहाँ टेन ओ क्लॉक को एक्चुअली यानी मदर कैंडल एग्जैक्टली किधर फॉर्म हो रही सर वो ज़रा एक बार भी बता दिए तो बेहतर है।
हम्म हम्म आईओसी में
आईओसी सिक्स जैन।
जो लोअर टाइम फ्रेम पे एंट्री जो बन रही है अपन की।
हम्म बोलिए।
तो टेन ओ क्लॉक किधर एंट्री बन रही है सर? टेन ओ क्लॉक या टेन टेन ज़ीरो फाइव यानी टेन ओ क्लॉक फाइव मिनट पे बन रही है?
हम्म।
क्योंकि वॉल्यूम जो सो टेन ओ क्लॉक की हाई है compare to ten zero five पे।
लोअर टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम नहीं देखनी, वो वॉल्यूम का स्ट्रक्चर हम लोग देखेंगे सिर्फ हायर टाइम फ्रेम पर।
अच्छी बात, हाँ वही ज़रा कंफ्यूजन था सर इसलिए।
ये लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के इसके अंदर वॉल्यूम नहीं, वॉल्यूम एक्चुअली हम लोग देख लिए हैं हायर टाइम फ्रेम पर।
ओके अच्छी बात।
खान साहब आप class में हो ना?
वो टाइम जी हाँ सर।
तो आप क्यों टेंशन ले रहे हो? लोअर टाइम फ्रेम पर जो स्ट्रक्चर्स हैं वॉल्यूम वाले वो हम बताएँगे ना आपको।
जी अच्छा।
हम्म।
तो आज अपनी class नहीं है क्या सर?
नहीं, आज यही वाले class है तो इसी में आप लोगों को हमने ऐड किया।
अच्छा अच्छा जी अच्छा। अच्छी बात है सर।
चलिए ओके, आईटीसी का एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग। आईटीसी में आइए आप डे टाइम फ्रेम पर। अच्छा, आईटीसी में एक चीज़ देखिएगा, कुछ कुछ स्ट्रक्चर्स हम आपको दिखाएँगे कि मार्केट फॉर्म कर रही है लेकिन वहाँ पर वो ब्रेक हो जाता है, उनको रीड करना थोड़ा मुश्किल होता है। विकास माइक अनम्यूट कीजिए अपना। विकास माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
हाँ हाँ सर गुड इवनिंग कैसे सर?
गुड इवनिंग।
अ, सर स्कैनर का पूछना था मुझे कि स्कैनर में कैसे हम अ, देख सकते हैं।
हम्म, रन कर लीजिएगा, स्कैनर बहुत इजी है, उसको रन करोगे नीचे स्टॉक्स निकल आएँगे आपके।
ओके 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 सर क्या नाम बताया था स्कैनर का?
हम्म, बोल देंगे ना हम आपको, दे देंगे वो स्कैनर ही शेयर कर देंगे सीधे।
Okay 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 fine fine.
चलिए अब देखिए आईटीसी के अंदर क्या हुआ है, सेम स्ट्रक्चर है ना, वन टू और थर्ड, मतलब फोर्थ जैन को क्या हुआ इसके अंदर। आप आ जाओ फाइव मिनट पर, ये देखिए यहाँ पर कहाँ फॉर्मेशन बनी है अपनी, वन टू नाइन ट्वेंटी पर ये वाला स्ट्रक्चर अपना। और ये कैंडल देख रहे हैं ना, नाइन ट्वेंटी की कैंडल, हाई टाइम फ्रेम की मार्किंग को हम डिलीट कर रहे हैं, पास में ही है। और ये वाली कैंडल मालूम है हमें कि इस रेंज के नीचे शॉर्ट करना, तो शॉर्ट के लिए ही देखेंगे, भले ही यहाँ पर मदर कैंडल फॉर्म हो जाए और मदर कैंडल की फॉर्मेशन अप साइड की तरफ ब्रेक हो जाए, बट प्राइस जब नीचे की तरफ निकलेगा हम तभी ट्रेड मारेंगे, अदरवाइज ऊपर की तरफ हम ट्रेड नहीं मारेंगे। तो जैसे ही प्राइस देखिए यहाँ से नीचे की तरफ निकलेगा, आपको यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेना और जो स्विंग हाई होगा वहाँ पर आपको लगना, लगाना अपना स्टॉप लॉस, और इस जगह से आप लोग अपना ट्रेड मारोगे। तो पूरे दिन देखिए स्टॉक आपका नीचे ही रहा है।
चलिए। राजेश जी माइक अनम्यूट कीजिए।
हेलो।
जी बोलिए।
जी सर वो इंडिगो का चार्ट लगाइए। इंडिगो में मतलब टू टाइम सेम पर बन रहा है तो वो पहले वाला रेंज मार्क करेंगे या नेक्स्ट वाला वन डे वाला?
हम्म, हम्म, हम्म। अभी तो हम लोग करंट लेकर के ही चलेंगे।
वन डे
ये
उसको मतलब कि पहले वाला जो इसके पहले भी सेम वॉल्यूम ऑन कीजिए।
वो हम समझ रहे हैं। यहाँ पर एक चीज़ देखिए आप, हाईएस्ट मार्किंग किस कैंडल की है?
नहीं नहीं अगर हम उससे पहले वाले अगर डेट में रहते तो उस उस स्टेज में बता रहे हैं बोल रहा हूँ मैं।
हम्म हम्म। ओके, मतलब हमारे पास अभी, हमारे पास फोर्थ जनवरी की, बोलिए।
मतलब अभी वॉल्यूम ऑन करेंगे। वॉल्यूम ऑन वॉल्यूम ऑन जी सर यहाँ भी एक फॉर्मेशन बन रहा है वो जो ग्रीन डबल ग्रीन है उसमें भी वॉल्यूम हायर हाई हो रहा है और प्राइस भी ब्रेक नहीं हुआ है।
हम्म। ये ना, ठीक है।
जी सर।
हम्म, अब देखिए हम हम समझ गए, समझ गए।
तो इसमें
अब देखिए ये सेकेंड जनवरी की कैंडल है।
जी।
अभी हम ये मान करके चल रहे हैं कि फोर्थ जनवरी की कैंडल हमारे पास नहीं है, बनी ही नहीं है, है ना।
जी जी।
अब हम इसको मार्क कर लेंगे यहाँ।
वो भी वैलिड ही होगा सर।
हाँ, हाई और लो हम दोनों मार्क कर ले रहे हैं। अब अगर हमें इसके नीचे सेकेंड ऑफ जनवरी के नीचे ट्रेड करने का मौका मिलेगा तो हम ट्रेड मार देंगे, अदरवाइज सेकेंड ऑफ जनवरी के ऊपर ट्रेड करने का मौका मिलेगा तो हम ऊपर की तरफ ट्रेड मारेंगे।
जी।
यहाँ तक क्लियर?
जी। जी जी।
अब देखिए फाइव मिनट पर हम लोग आ गए। डेट क्या थी?
फोर्थ फोर्थ को ब्रेक अप भी हुआ है डाउन भी मतलब वही सेम डे में।
फोर्थ। ये अब देखिए,
इनवैलिड हो गया वो मदर बना है लेकिन ब्रेक नहीं हुआ ऊपर में।
हाँ इस जगह पर देखिए प्राइस वहां से नीचे की तरफ गिरा, यहाँ पर आ गया और फिर टाइम हो गया बारह बजे के बाद का।
जी।
इतनी लेट फिलहाल हम तो ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे।
जी।
टेक्निकली अगर हम करना चाहें यहाँ पर ट्रेड तो क्या कर सकते हैं, तो हमें देखना होगा कि क्या कोई मदर कैंडल फॉर्म होकर के नीचे की तरफ ब्रेक हुई है, तो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे एक दो मदर कैंडल शायद बन रही है इस जगह पर, है ना, लेवल के पास में।
जी वो ब्लैक कैंडल भी बन रहा है इधर भी राइट हाँ वो वो
ये वाली ब्लैक कैंडल बन रही है, ये वाली एक ब्लैक कैंडल बन रही है, है ना।
हाँ।
अगर नीचे की तरफ टूट जाएगी तो हम ट्रेड मार देंगे और जो स्विंग हाई होगा हमारा वो स्टॉप लॉस बनेगा। लेकिन इतनी लेट में ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना अगर स्टॉक ऑलरेडी आपको ज़्यादा चल चुका है तो। बहुत कम ऐसे स्टॉक होते हैं जो कि ज़्यादा मतलब दो या तीन परसेंट चल जाने के बाद भी चलने की कोशिश करते हैं, जैसे एनसीसी हो गया,
जी। जी।
है ना।
और सर और एक क्वेश्चन करना था मुझे।
नहीं, ये ये चीज़ पहले क्लियर करिए, ये क्लियर करिए पहले।
मतलब अगर जी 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 ये हो गया क्लियर।
अभी तक ये क्लियर है ना। अब इसके बाद में देखिए क्या हुआ है, ये कैंडल बन गई और हमें ये मालूम है कि फोर्थ जनवरी के बाद, फोर्थ जनवरी की जो कैंडल बनी है तो हमें फिफ्थ तक नहीं मालूम होगा कि फोर्थ जनवरी की कैंडल आगे चल करके मतलब फिफ्थ जनवरी को एक मदर कैंडल बन जाएगी,
जी। जी।
है ना। अब क्योंकि फिफ्थ जनवरी की भी कैंडल हमारे पास बन चुकी है, अब हमें ये मालूम है कि एक्चुअली फोर्थ जनवरी की कैंडल एक मदर कैंडल है और फिफ्थ को मालूम होने के बावजूद भी अगर हम पहले वाली कैंडल के हाई को ही मार करके बैठे रहेंगे तो ये गलती होगी हमारी।
जी।
है ना? क्योंकि इस वाली कैंडल का हाई अब काफ़ी स्ट्रांग हो चुका है। मे बी इस कैंडल के हाई को मार्केट ब्रेक कर दे, बट ये वाली ब्लैक वाली जो कैंडल है ना, इसके हाई पर जाकर के प्राइस फिर से हमारा रिजेक्ट हो जाए नीचे की तरफ़।
जी।
पॉसिबिलिटीज है ना?
जी।
अब हम ये कोशिश करेंगे कि 2056.55 इसके ऊपर ही प्राइस निकले तभी हम मारेंगे। क्यों? क्योंकि ये हाईएस्ट हाई बन रहा है हमारा,
जी।
और वही काम इसके लो पर होगा। मतलब कि पहले की जो मार्किंग है हम उसको इनवैलिड मान करके आगे की तरफ़ अपनी मार्किंग शिफ्ट कर देंगे। ठीक है ना?
जी सर।
ओके राजेश जी, और कुछ क्वेश्चन?
सर जैसे आप एनसीसी को ट्रेड करते हैं उसका प्राइस रेट लो है नाइन्टी समथिंग है तो वैसे वैसा से स्टॉक भी ट्रेड कर सकते हैं क्या सर जब भी ऐसा लोअर प्राइस पर?
हम्म। देखिए, हम समझ रहे हैं, होता क्या है ना राजेश जी कि सौ डेढ़ सौ के स्टॉक को इसलिए हम अवॉइड करते हैं क्योंकि उन स्टॉक्स में वॉल्यूम नहीं आती है,
जी। जी।
बट एनसीसी के अंदर वॉल्यूम आ रही है
इसलिए जी।
और उसका मूव भी करीब चार परसेंट पाँच परसेंट हो रहा है, तो हम क्यों नहीं ट्रेड करेंगे उसको?
जी। मतलब छोटा लोअर एकदम होता है अगर वॉल्यूम नहीं तो इससे हैंड करने का मतलब चांसेस होते हैं ज़्यादा।
हम्म। नहीं, एनसीसी के केस में ऐसा नहीं, क्योंकि एनसीसी के अंदर हमारी पर्सनल ऑब्जर्वेशन है। आप किसी भी डेट की कैंडल उठा लो, वो तीन परसेंट से कम नहीं चलेगा स्टॉक। किसी भी डेट की कैंडल आप उठा लो, जैसे कि ये वाली कैंडल ले लो आप, ये कितना चली है, ये जो ग्रीन वाली कैंडल है लीजिए, छोटी सी कैंडल है लेकिन साढ़े पाँच परसेंट की चली है।
जी। जी।
तो ऐसा स्टॉक, अब इसके अंदर वॉल्यूम देखिए कितनी आ रही है, फोर फोर मिलियन की वॉल्यूम एक एक दिन में आ रही है, और स्टॉक कितने का, अस्सी रुपए का स्टॉक है, अभी वो नाइन्टी फोर का हो चुका है। प्राइस भले ही कम है लेकिन मूवमेंट और वॉल्यूम्स इनफ है, जो एक स्टॉक को मूव करने के लिए चाहिए ना, उतनी वॉल्यूम इसके अंदर आ रही है, तो ट्रेड हो जाता है।
जी।
समझ? हम आपका क्वेश्चन हम्म
नहीं कभी कभी क्या होता है अगर जी कभी कभी अगर क्या होता है अभी ये मदर कैंडल फॉर्मेशन में अगर ट्रेड कंटिन्यू करना चाहते हैं तो अगर nifty फिफ्टी में तो रोज नहीं मिलेगा तो आप कहाँ तक मतलब लिमिट सेट कर सकते हैं सर?
हम्म हम्म
nifty फाइव हंड्रेड तक कर सकते हैं?
नहीं, एफ एन ओ तक रखिए अपनी।
जी। अगर उसमें भी ना आए तो मतलब उस दिन स्किप करना पड़ेगा अगर इसी फॉर्मेशन में करना।
इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है जो नहीं आएगा, आएगा ही आएगा। नहीं आता है तो दो दिन पहले भी जो स्टॉक आपके पास रह चुके हैं, जरूरी नहीं कि उन्होंने ब्रेकआउट दे दिया होगा। दो दिन पहले या एक दिन पहले जो स्टॉक आएगा आप उसको ऑब्जर्व करो,
हाँ जी जी। जी।
समझ रहे हैं?
जी
अब जरूरी नहीं है कि फ्राइडे को जो स्टॉक आया था या फिर थर्सडे को जो स्टॉक आया था उनमें से फ्राइडे को अधिकतर स्टॉक्स ने ब्रेकआउट दे दिया हो। कई ऐसे स्टॉक होंगे ना, जैसे इंडिगो हो गया, आईटीसी हो गया, नहीं सॉरी आईटीसी तो निकल गया, आपका आईसीआईसीआई बैंक हो गया, है ना, ये ऐसे स्टॉक जो कि रेंज के अंदर रुके हुए हैं, आप उसको देखो।
जी। जी। ठीक है।
तो पहले फिलहाल जो आपका क्वेश्चन है कि अगर स्टॉक नहीं आएगा तो क्या करेंगे, अगर ट्रेड नहीं आ रहा है, कोई स्टॉक नहीं है, तो हम वेट करेंगे फिर नेक्स्ट डे का। और ऐसा तब होता है, अपने इस स्कैनर में स्टॉक तब नहीं आते जब स्टॉक के अंदर पूरी मार्केट जब बुलिश या बेरिश हो जाती है।
जी जी वन वन साइड मोमेंटम होने।
वन साइड मूव अगर कोई स्टॉक कर चुका है, पूरी मार्केट ही कर चुकी है, तो बहुत बार ऐसा होता है कि कोई स्टॉक ही नहीं आता है, छोड़ देंगे ना हम उससे।
जी।
बस क्लियर ना?
जी।
चलिए अब हम आपको एक एग्जांपल देते हैं हैवेल्स का। देखिए कुछ स्टॉक ऐसे होते हैं ना जिसके अंदर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है काम करना। कॉम्प्लिकेट का मतलब कि टेक्निकली तो सही है, हम लोग टेक्निकली उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। जैसे यहाँ पर अगर हम मार्किंग करना चाहें तो हैवेल्स के अंदर क्या इस कैंडल कैंडल को कर सकते हैं ना, ये वाली कैंडल थर्टी दिसंबर की कैंडल बन रही है, उसके बाद में छोटी सी कैंडल बन रही है अपनी सेकेंड ऑफ जनवरी के हाई मार्क कर लिया हमने, इतनी मार्किंग कर ली। अब इसके बाद में प्रीवियस कैंडल को भी अगर हम लोग देखें तो प्रीवियस जो स्विंग लग रहा है हमारा वो ये लग रहा है, है ना। एक तो स्विंग एरिया हमारा ये है और ये इंपॉर्टेंट है, है strong important in the sense कि स्ट्रॉन्ग है। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर देता है चीज़ों को। आपको अगर मालूम है कि स्विंग हाई के क्या इंपॉर्टेंस होते हैं तब तो आप मार्क करोगे, और अगर नहीं मालूम है तो जो चीज़ अभी हम आपको बता दे रहे हैं आप मदर कैंडल मार्क करके बैठ जाओगे। लेकिन बाद में क्या होगा कि ये स्विंग के पास स्टॉक जब जा रहा है तो आपका मे बी स्टॉक मूव ना करे या वहीं पर जाकर के वो क्लोजिंग कर दी है, वहाँ से नीचे की तरफ गिर जाए, ऐसा होगा ना। जब भी आप इस तरह की कैंडल्स मार्क करो तो उसके आगे पीछे की कैंडल्स के थ्रू मार्किंग को एक बार चेक कर लो, देख लो कि क्या होता है। हमें ये मालूम है कि ये स्विंग इतना स्ट्रांग है कि आपको एंट्री के कंफर्मेशन यहाँ से भी अगर मिल रहे हैं तो आप कर सकते हो, अदरवाइज हमारी थर्टीन थर्टी दिसंबर की कैंडल का हाई तो है ही, वहाँ से भी हम लोग कर सकते हैं। अच्छा, इसका इंपॉर्टेंस जो आपको देखने को मिलेगा ये high time frame, sorry lower time frame पर देखने को मिलेगा। जैसे इस कैंडल का हम लोग कलर कर देते हैं, चलिए थोड़ा सा ब्राउन। अब आ जाओ लोअर टाइम फ्रेम पर, आप इसको डिलीट कर दें। अब दो लाइन है हमारे पास, यहाँ पर देखें। अब ब्राउन कैंडल कौन सी है हमारी, ये मदर कैंडल है डे टाइम फ्रेम की, है ना, डे टाइम फ्रेम की अपनी मदर कैंडल। यहाँ पर देखिए कितने अच्छे फॉर्मेशन फॉर्म हो रहे हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर भी हमारी मदर कैंडल बन करके ब्रेक हो रही है, इस जगह पर ब्रेकआउट हो जाएगा रिट्रेसमेंट पर आप ट्रेड मार दो। अदरवाइज ये जो ब्लैक वाली कैंडल है, एक्चुअली जो हायर टाइम फ्रेम का स्विंग एरिया है मेरा, उस कैंडल को ब्रेकआउट किया गया है विद वॉल्यूम।
कि प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, इसको हटाइए जरा, प्राइस जब अप साइड की तरफ जा रहा है तो देखिए वॉल्यूम्स भी ऊपर जा रही हैं और ये एरिया ज़रूर रिट्रेसमेंट का एरिया है, है ना। और ये ब्रेकआउट की कैंडल बन गई। ब्रेकआउट के बाद में मार्केट ने थोड़ा सा सस्टेन की। ये सब समझने वाली चीज़ें हैं, प्रैक्टिस करोगे आपको दिखाई पड़ जाएंगी, है ना। ये एरिया बन गया और इसके बाद में फिर ये कैंडल बन गई, बड़ी सी कैंडल। ये पूरी की पूरी जो कैंडल बन रही है रिट्रेसमेंट की कैंडल है आपकी, पूरी रिट्रेसमेंट की कैंडल। फिर से volume increase, volume increase, volume increase. ये ज़्यादातर जो इस तरह का जोन होता है ना, ये रिटेलर्स को फंसाने के लिए होता है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ट्रैप किए जाते हैं लोग। जैसे देख रहे हैं ना, बड़ी सी कैंडल बन गई, अरे वाह इतनी बड़ी कैंडल बन गई, निकलो जल्दी जल्दी निकलते हैं हम लोग, देखते हैं उस वाली कैंडल का लो भी रुकोगे, अच्छा अच्छा कि निकल गए। लेकिन जब हम देखते हैं कि यही ब्लैक वाली कैंडल आगे चल करके हमारे लिए बनेगी एक रेजिस्टेंस, आपको ये सारी चीज़ें मालूम है ना, आप होल्ड कर ले जाओगे स्टॉक को, आखिरी तक होल्ड करोगे, आखिरी तक बिल्कुल निकलोगे नहीं डर की वजह से। और जब हमें मालूम है कि हायर टाइम फ्रेम का एरिया हमारा ये है और जो मदर कैंडल के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं वो ये वाला एरिया है, तो ठीक है, एंट्री तो हमने यहाँ पर ले ली अपनी। एक सही जगह पर एंट्री होना आपके लिए सबसे अच्छी बात होती है कि आप रुके रहोगे, बैठे रहोगे। जो स्टॉप लॉस आपने लगा दी वो इस जगह पर कहीं आपने स्विंग पर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया, अब बैठे रहो आराम से, जाएगा स्टॉप लॉस चला जाएगा। एक्चुअली हमारा money managment इतना स्ट्रांग है कि अगर मेरा एसएल भी जाएगा तो प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं, जाने दो उसको। हमें मालूम है कि जो हमने आज का अपना रिस्क तय किया हुआ है वो हज़ार रुपए का है, हज़ार रुपए का स्टॉप लॉस हमारा हिट होगा, चला जाए। और ये हज़ार रुपए का रिस्क तय कैसे होता है? उतना पैसा रखिए आप अपनी जेब में जितना कि आपकी जेब से चला जाए और आपको परवाह ना हो, फर्क ना पड़े, वही आपका रिस्क होगा एक दिन का। और सेम रिस्क आप अगले सौ दिन तक लगातार ले लो, मतलब कि आपके पास एक प्रॉपर मैनेजमेंट है। समझ रहे हैं ना इस बात को कि आपके पास अगले सौ दिन तक, आपके पास से अगले सौ दिन तक रोज सौ रुपए भी अगर कोई ले लेता है तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अब ये सौ रुपए एक हजार भी हो सकते हैं और ये सौ रुपए दस रुपए भी हो सकते हैं। अब आप करो ट्रेड, आपको बिल्कुल डर नहीं लगेगा। आपको डर ही क्यों लगेगा? और जब इस कंडीशन में, इस मेंटेलिटी के साथ हम लोग आकर के ट्रेड करते हैं ना, तो एक्चुअली देखते हैं कि वहां पर हमारा फिर लॉस होना ही बंद हो गया है। नहीं बंद हो गया तो वो कम हो गया है, ऐसा होगा। अब यहां पर देखिए एक अच्छी एंट्री हमें दी और मार्किंग हमारी कुछ इस वाली जगह पर थी। इसके आगे ये फोर्थ जनवरी की कैंडल है मेरी। फोर्थ जनवरी के बाद में क्या हुआ है, इस जगह पर कोई भी आपको मदर कैंडल नहीं दिख रही है फाइव मिनट पर। हम लोग क्या करते हैं ना, थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ जाते हैं। थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा यहाँ पर देखने का काम होगा, समझने का काम। ये मार्किंग हमारी हो गई है लोअर टाइम फ्रेम की।
Lower time frame in the sense कि थ्री मिनट का टाइम फ्रेम है और ये जो रेड वाली कैंडल हम लोग देख रहे हैं, ये हमारी मदर कैंडल है और ये ब्लैक वाली कैंडल मदर कैंडल से पहले का जो स्विंग हाई लगा है वो है। क्लियर ना यहाँ तक? अब इसके बाद में देखिए क्या हो रहा है, इसे इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। एक चीज, कभी भी जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो अपने इन लाइंस के पास से ही ट्रेड एग्जीक्यूट करना, कभी भी लाइन से दूर ट्रेड एग्जीक्यूट मत करना। आपको लगे कि अरे प्राइस तो हमारी लाइन के काफ़ी दूर है, one one two five point thirty five price यहाँ से इतनी दूर है, कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ से प्राइस ऊपर चला जाएगा, क्योंकि एग्रेसिव ट्रेडर ऐसा ही करता है, उसको हमेशा ही डर रहता है कि प्राइस उसके हाथ से निकल जाएगा। हमेशा आपके अंदर ये फियर बना रहेगा कि अरे ऐसा तो ऐसा तो नहीं कि प्राइस हमारे हाथ से निकल जाएगा। ये एक तरह की एक आ, क्या बोल सकते हैं, एक मानसिकता होती है एक तरह की। चेतन अभी हैंड राइज मत कीजिए। हमेशा आपको ये लगता रहेगा कि यार प्राइस ऐसा तो नहीं कि हाथ से निकल जाएगा, प्राइस आपके स्टॉप लॉस के पास जा रहा है और आप ये सोचोगे ऐसा तो नहीं कि स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, चलो जल्दी जल्दी निकल जाते हैं। क्योंकि आप इतना सोच रहे हो स्टॉप लॉस तो नहीं हिट हो जाएगा, स्टॉप लॉस तो नहीं हिट हो जाएगा, इसके रिएक्शन में आपका मन क्या करता है ना, आप क्या करते हो ना कि बाहर निकल जाते हो वहां से, और पता चलता है जैसे ही आप बाहर निकले स्टॉक आपके टारगेट की तरफ चला गया। ये ह्यूमन साइकोलॉजी है, थोड़ा सा फियर जो जिसको बोलते हैं हम लोग। प्राइस आपका टारगेट की तरफ जा रहा है, आपके मन में चलता रहेगा एग्जैक्ट टारगेट टारगेट तक हम वेट करें या ना करें, करें या ना करें, अरे चलो हटाओ 500-600 का जितना भी प्रॉफिट हो रहा है लेकर के निकल जाओ, नहीं क्या पता ये जितना चल रहा है ये भी चला जाए हाथ से। ये एक तरह का मेंटल सिचुएशन होती है हमारी। एक्चुअली इससे निजात पाने के लिए बहुत मोटी मोटी बुक्स लिखी गई, आपको मालूम है, बहुत मोटी मोटी। आप पढ़ने बैठोगे तो हो सकता है वो बुक खत्म हो जाए, लेकिन आपकी वो जो प्रॉब्लम है ना वो खत्म ना हो। एक्चुअली इन बुक्स के अंदर कुछ हमें नहीं लगता कि वो बुक्स किसी काम की होती हैं, किसी काम की नहीं होती का हमारा ये मतलब नहीं है कि वो बुक्स खराब होती हैं, किसी काम की नहीं है इसका मतलब ये है कि उसको समझा नहीं सही से आपने। एक्चुअली उस बुक में अगर कुछ बताने की कोशिश की गई है तो वो ये कि आप जो रूल्स बनाओ उन रूल्स को फॉलो करो बस। हो सकता है आपको वो बुक्स पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े। हमें मालूम है कि हम अगर हमारा स्टॉप लॉस हमने लगा दिया है तो या तो स्टॉप लॉस या टारगेट हम बीच में नहीं निकलेंगे, तो आप, आपकी साइकोलॉजी ऑटोमेटिक सही हो गई। आप स्टॉप लॉस के लिए रुक नहीं रहे हो, स्टॉप लॉस से पहले ही निकल जा रहे हो डर की वजह से, टारगेट के लिए रुक नहीं रहे हो, टारगेट से पहले ही निकल जा रहे हो फियर की वजह से, इवन ग्रीड की वजह से। आप चाहे जितनी भी अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ लो, वो राइटर भले उसके अंदर अपनी जान फूंक दे, लेकिन वो बुक पढ़ के आपको कुछ नहीं मिलेगा।
जो रूल्स बनाओ फॉलो करो। मालूम है स्टॉप लॉस तक अगर प्राइस नहीं गया तो मैं वेट करूँगा। विश्वनाथ जी हैं class में हमारे एक, है ना, बहुत अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, बहुत अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं वो। पाँच पाँच पैसे से उनका स्टॉप लॉस बचा है, पाँच पाँच पैसे से। जो लोग कहते हैं ना छोटा स्टॉप लॉस लगा देते हैं, वहाँ तो मार्केट आती है स्टॉप लॉस हिट करके चली जाती। हमारे ही लिए तो वहाँ पर लोग आ रहे हैं स्टॉप लॉस हिट करने के लिए। आप इतने, कितनी क्वांटिटी आपने लगा दी है? इतना किसी के पास टाइम है कि शुभम का स्टॉप लॉस हिट करवाने के लिए वो बेचारा दो लाख क्वांटिटी मार देगा ऊपर की तरफ। इतना किसी के पास टाइम है कि वो बैठ करके ऑपरेटर हमको देख रहा है, मैं ऑर्डर मारूँगा प्राइस ऊपर की तरफ चला जाएगा। इतना टाइम किसी के पास है? उसको हिट करवाना है स्टॉप लॉस तो आपके सौ दो सौ क्वांटिटी का स्टॉप लॉस हिट करवाएगा। तो ये भी एक तरह का सोच होती है कि जब स्टॉप लॉस चला गया तो क्यों चला गया, अब इसके हम लोग रीजन फाइंड करने लगते हैं, है ना। टेक्निकली यार हम तो दो साल तीन साल से लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, मेरा स्टॉप लॉस नहीं जा सकता। अच्छा ये हो सकता है ये ऑपरेटर हमारे लिए बैठा है, हम मारते हैं और ये स्टॉप लॉस ले लेता है, ऐसा, ऐसा सोचते हैं लोग। लाइन से पहले एंट्री मत लो, प्राइस जैसे ही आपका आपके लेवल पर आए और आपके एंट्रीज के फॉर्मेशंस फॉर्म करे आप तभी ट्रेड मारना, अदरवाइज ट्रेड मत मारना। अब देखिए प्राइस में मान के चलिए आप इस जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेते, यहाँ पर अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते कि प्राइस तुम्हारा ऊपर निकल जाएगा, चले चलो ले लेते हैं, स्टॉक क्या करें नीचे चला जाएगा और नीचे आने के बाद में फिर ये अपसाइड, क्योंकि अब यहाँ से आप निकल चुके हो और आप जैसे कई लोग निकल चुके हैं। बट मार्केट ने क्या किया, उसको जो करना चाहिए था उसने वही किया, जिसकी प्रोबेबिलिटी थी, हमें जिसकी उम्मीद थी कि प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हमें हमारे हायर टाइम फ्रेम के लेवल का वेट करना होगा। इस जगह पर आकर के हमें हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने, तब हम अपना कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। आप अपने कंफर्मेशंस लो, यहाँ से ट्रेड मार दो, स्टॉप लॉस जाएगा चला जाए। अब जो स्टॉप लॉस जाएगा ना वो जेन्युइन स्टॉप लॉस होगा, इस तरह से स्टॉप लॉस जाएँगे ही जाएँगे, अब आप नहीं रोक सकते। लेकिन लेवल से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में अगर आप अपना स्टॉप लॉस दे दोगे तो इसका मतलब कि ये आपकी गलती, ये मार्केट की गलती नहीं है। लेकिन अगर यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में आपका स्टॉप लॉस गया, जिसके की चांसेस कम रहते हैं, लेकिन फिर भी जाते हैं स्टॉप लॉस, अगर गया तो मतलब आपने अपनी अपनी तरफ से बेस्ट किया। अगली बार जब आप ऐसा करोगे, अपने एक सिस्टम को अगर आप फॉलो कर रहे हो, इसी सिस्टम से जब आप अगली बार ट्रेड मारोगे ना, तो सारा का सारा लॉस आपका रिकवर, ओवरऑल ऑफ प्रॉफिट में। ये फर्क होता है एक सिस्टम को, एक सिस्टम के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट करने का और सिस्टम के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करने का। आई होप कि सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी।
जो भी पॉइंट्स हम आपको समझाना चाह रहे थे, बताना चाह रहे थे, हायर टाइम फ्रेम के ऊपर हमने आपको एक मार्किंग बता दी, लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर हमने आपको एंट्री लेने के तरीके बता दिए, कई सारे एग्जाम्पल दे दिए, छोटी छोटी जो साइकोलॉजिकल चीज़ें होती हैं जो भी हमारे मन में, जो हमारे दिमाग में एट ए टाइम आई, वो हमने आप लोगों के साथ क्लियर कर दी। स्टॉक सेलेक्ट करने के लिए एक हम आपको स्कैनर दे देंगे, वो स्टॉक वहाँ से आप निकालो और ट्रेड एग्जीक्यूट करो। स्टॉप लॉस लगाने के लिए आप स्विंग लो का अपना यूज़ करना, वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाना, ठीक है। इतना सा काम करो, एक प्रॉपर सिस्टम हमने आपको बना करके दे दिया है। क्लियर? थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम थोड़ा सा कम कोशिश करना कि आप यूज़ करो और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर ज़्यादा रहना। ओके, हमारा टर्न यहाँ से ख़त्म होता है। अगर आप लोगों के कुछ डाउट्स हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप लोग क्लियर कर सकते हो। Shoaib, please unmute unmute your mic.
Hello हाँ sir good evening sir.
Good evening
Sir actually है ना ये हेवल्स में जो मेरे को पॉइंट पूरा समझ में आया लेकिन यहाँ पर हमारा एंट्री कैसा बनेगा यहाँ पर?
Shoaib, यहाँ पर देखिए फाइव मिनट पर एक्चुअली कुछ हुआ नहीं है,
हेवल्स में भी हाँ।
है ना। अब हम लोगों को
अब मॉर्निंग में नाइन फिफ्टीन को नाइन फिफ्टीन को मार्केट ओपन हुआ तो मुझे वहाँ वेट करना है तो मैंने मार्किंग कर लिया हूँ।
हाँ
प्रीवियस डे का भी कर लिया हूँ और स्विंग प्रीवियस जो स्विंग हाई था उसका भी मार्किंग कर लिया हूँ। तो मुझे यहाँ पर कैसा वेट करना है?
हाँ हाँ
पिछले तो मेरे को एग्जाम्पल अच्छी समझ में आए लेकिन सर इसमें थोड़ा कंफ्यूज हो गया हूँ।
ओके, इस जगह पर हमें क्या करना है ना, अपने लेवल का वेट करना होगा। जस्ट हमें ये तय करना है कि ये जो दो लेवल्स हैं, इन दो में से किस लेवल तक का हमको वेट करना है,
ओके। अच्छा।
क्योंकि डे टाइम फ्रेम पर जो हम देख रहे हैं, जिस मदर कैंडल का हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, एक्चुअली वो तो मदर कैंडल ये थी
हाँ।
थर्टीन ऑफ दिसंबर की, और इसका ब्रेकआउट एक्चुअली थ्री थर्ड जनवरी को हो गया। फिर प्राइस हमारा पहुंचा एग्जैक्ट हमारे स्विंग एरिया के पास में, यहाँ पर, है ना, इस एरिया के पास में। अब एक कैंडल का तो ब्रेकआउट मार्केट ने दे दिया, अब ये स्विंग बचता है, तो नेक्स्ट डे क्या होता है, क्या इस स्विंग के पास में हमको हमारा ट्रेड मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो नेक्स्ट हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट बन गया ये, और एक रेजिस्टेंस को मार्केट ऑलरेडी ब्रेक कर चुकी है। फाइव मिनट पर हम लोग आ जाएंगे। फाइव मिनट पर चार तारीख का मूव आप देखिए कि किस तरह का मार्केट कर रहे हैं। हमारे पास एरिया का एरिया कौन सा हो गया, एक और ये दो, जिससे इस वाले एरिया से हम लोग हम लोगों ने पिछले दिन ट्रेड कर लिया। अब नेक्स्ट एरिया कौन सा बचता है, ये वाला। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हम अपने लेवल तक प्राइस के आने का वेट करेंगे। इस एरिया तक प्राइस के आने का हमने वेट किया, यहां पर हम लोग लेंगे अपनी एंट्री के कंफर्मेशंस और तब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इसके बाद में हमें ये मालूम है कि डे टाइम फ्रेम का यानी कि हायर टाइम फ्रेम का एक एरिया ये भी है triple one six point three five, हो सकता है कि प्राइस यहां तक भी है, पॉसिबिलिटीज है ना। जैसे प्राइस लोअर टाइम फ्रेम को ब्रेक करने के बाद में अपने इस वाले हायर टाइम फ्रेम के लेवल पर आया, वैसे में भी चांस है कि यहाँ पर आए। अगर इस तरह से मार्केट मूव करने करने से स्टार्ट किया, उस केस में मेरा स्टॉप लॉस जाएगा।
हम्म,
समझ रहे हैं? प्रोबेबिलिटी जिसकी बहुत कम होती है, चांसेस कम रहेंगे।
जी।
वरना प्राइस को मूव करना तो अपना ये वाला लेवल और हमें यहीं से अपने ट्रेड के सिम्टम्स देखने, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के। यहाँ पर जो बार बार हम बोल रहे हैं आपसे कि अपने एंट्री के कंफर्मेशंस, तो एक चांस यहाँ पर आप मार्केट को और दोगे कि अगर यहाँ पर आपको आपके एंट्री के कंफर्मेशंस नहीं मिले इस जगह पर, मदर कैंडल को ब्रेक फॉर्म कर देने के बाद में मार्केट अगर ऊपर की तरफ निकल गई, मदर कैंडल के अलावा भी काफ़ी सारी फॉर्मेशन है, है ना। मदर कैंडल तो बहुत बेसिक सी एक चीज़ हो गई, लेकिन फिर भी जो शुरुआत में हमने बात बोली थी आपको कि सबसे आसान होता है मदर कैंडल को समझना, इसके थ्रू आप सपोर्ट रेजिस्टेंस को समझो। तो यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि आपके सपोर्ट पर आ जाने के बाद में मार्केट ने अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक करना स्टार्ट नहीं किया, मतलब कि मदर कैंडल के हाई को ब्रेक करने के बजाय लो को ब्रेक कर दिया, मतलब कि रुक जाओ। प्राइस भले ही आपका आपके हायर टाइम फ्रेम के लेवल पर है, बट यहाँ पर किसी भी तरह की मदर कैंडल का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ नहीं हुआ है, नीचे की तरफ हो गया। और नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस यहाँ पर आ गया, और यहाँ पर आने के बाद में प्राइस ने आपकी मदर कैंडल का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ कर दिया। हम लोग यहाँ से ट्रेड मारेंगे। कंफ्यूजन?
हाँ सर थोड़ा सा नहीं आ रहा है।
क्या कंफ्यूजन हो रहा है बोलिए?
एक्चुअली ये जो अभी जो मदर कैंडल जो अभी बनी है फाइव मिनट की ये वाली हाँ आपने अ,
फाइव मिनट पर कोई मदर कैंडल नहीं बनी है।
नहीं नहीं यहाँ पर स्विंग स्विंग जो हाई है पहले वाला हाँ ये स्विंग हाई है।
हम्म,
<clears throat> इसके ऊपर मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं होना है क्योंकि यहाँ पे नीचे एक स्विंग लो है जो पिछले डे का है तो मुझे यहाँ पे वेट करना है।
हम्म, हम्म,
अगर आप बता रहे कि ऐसा होता है मान लो यहाँ पर मदर कैंडल बनती है तब मुझे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है ऊपर की तरफ।
हम्म, हम्म,
यस सर मैं इतना समझा हूँ अभी आपने बताया इसके अगर ऐसा होता तब मैं ट्रेड एग्जीक्यूट करता अभी तो नहीं करना है मुझे क्योंकि यहाँ पर कोई मदर कैंडल नहीं बनी है अभी फाइव मिनट में।
हम्म, नहीं बनी। हाँ
हाँ यहाँ क्लियर हो गया फिर सर चलो।
ओके, यहाँ पर फाइव मिनट पर कोई मदर हम्म,
अच्छा दूसरा क्वेश्चन ये था दूसरा क्वेश्चन ये था वो ज़्यादा वो वोलेटाइल स्टॉक होते हैं उसमें ये वाला भी मैं स्ट्रेटेजी अभी यूज कर सकता मारुति है दूसरा और है जो वोलेटाइल होते हैं जैसा
हम्म, हम्म,
तो उसमें ये हाँ ट्रेड हम कर सकते हैं क्या?
बिल्कुल करेंगे, जहाँ पर ये सेटअप हमको मिलेगा वहीं पर ट्रेड मारेंगे।
हाँ जैसे वोलेटाइल स्टॉक में क्या होता है सर एक्चुअली वो, वो उतना जो रेंज होता है उसका तो अप साइड में ब्रेक होता है और फिर एकदम लो, लोअर साइड में आ जाता है।
हम्म,
जैसे मारुति का जरा मैं इसमें ट्रेड करता था पहले लेकिन अभी नहीं कर रहा हूँ मैं इसमें।
हम्म, हम्म,
थोड़ा वही इश्यू आता था उसमें कि मार्केट में वोलेटिलिटी जब बढ़ जाती है जैसे कि अभी nifty <clears throat> मान लो
मारुति के अंदर, मारुति के अंदर हमने कम से कम सौ से ज़्यादा ही ट्रेड किए होंगे। जिस तरह से आप बोल रहे हो ना कि मारुति बहुत हाई वोलेटाइल है, ऐसा बहुत कम देखा है। मारुति के अंदर का जो बेसिक ऑब्जर्वेशन हमारे, जिस दिशा में भागता है ना फिर उस दिशा में भागता है। अगर ये ऊपर की तरफ जा रहा है तो फिर ऊपर भागेगा, वो पूरे पूरे दिन ये ऊपर रहेगा, और अगर वो नीचे की तरफ गिर रहा है तो पूरे दिन फिर वो नीचे ही गिरेगा।
जो कॉन्सेप्ट आप क्लियर करने की कोशिश कर रहे हो कि हाई वोलेटाइल स्टॉक है, क्या उसको हम ट्रेड कर सकते हैं सिस्टम से? अगर अगर डे टाइम फ्रेम पर वो फॉर्मेशन आपको दिख रहे हैं जो भी हमने आपको बताई हैं और लोअर टाइम फ्रेम पर आपको आपके एंट्री कंफर्मेशन मिल रहे आप ट्रेड मार दोगे, स्टॉप लॉस लगा दोगे। अब अगर वहां पर मार्केट को ऐसा लेना है तो फिर वो ले जाए।
हेलो।
श्योर, बोलिए।
हाँ सर, सर एक्चुअली मेरा दूसरा क्वेश्चन था कि अभी मैं nifty में देख रहा हूँ कि nifty अभी प्लस में है और मेरा जो स्ट्रेटेजी बन रही है, अभी जो मेरा सेटअप बन रहा है वो इसमें जा रहा है, सेल में जा रहा है वो ट्रेड, तो मैं उसके nifty के अगेंस्ट में ये ट्रेड कर सकता हूँ क्या फिर? nifty फिफ्टी, nifty फिफ्टी का स्टॉक है और वो nifty अभी अपसाइड चल रही है और मेरा वहाँ पर सेटअप बन गया है कि अब यहाँ पे तो सेल का ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है, तो मैं फिर वैसा वाला उसमें ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकता हूँ क्योंकि nifty के अगेंस्ट में नहीं जाना है मुझे।
हम्म हम्म हम्म
मतलब आपके एक्सपीरियंस है कि nifty के अगेंस्ट में जाके काम कर सकते हैं इस सेटअप पे, या फिर nifty अगर प्लस में तो प्लस वाले शेयर में इसमें एग्जीक्यूट करूँ?
हम्म। मार्केट के साथ रहेंगे तो अच्छा रहेगा।
हाँ, तो कर सकता हूँ। मार्केट के साथ साथ उसमें मतलब nifty के उसमें लेवल पे देखना है कि nifty अगर प्लस में है तो फिर प्लस वाले ट्रेड ही लेना है इसमें।
हाँ हाँ हाँ।
Thank you.
ओके। एकलव्य माइक अनम्यूट कीजिए अपना। एकलव्य माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
हाँ हेलो सर।
जी एकलव्य साहब बोलिए।
सर वो जो डे टाइम फ्रेम में जो वॉल्यूम जो रीड किए ना सर, वो थोड़ा बताइए।
डे टाइम फ्रेम पर
वॉल्यूम को जो रीड किए, हाई वॉल्यूम और लो वॉल्यूम, वो थोड़ा बहुत।
हम्म हम्म आपसे हम class में डिस्कस करेंगे। आप ग्रुप में हो ना?
सर।
आप class में हो ना?
सर class.
हाँ, class में आपसे डिस्कस करेंगे। <clears throat> थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, class में डिस्कस करते हैं उसको।
ठीक है सर। ठीक ठीक।
ओके, चेतन माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
सर महिंद्रा एंड महिंद्रा एक बार देख सकते हैं डेली टाइम फ्रेम पे?
हम्म यही ना? चेतन माइक अनम्यूट कीजिए।
हाँ सर, हाँ यही, हाँ यही वाला सर स्ट्रक्चर बनाया हुआ।
सही है, सही मार्किंग आपकी।
ओके सर, वैसे सिर्फ यहाँ पे एंट्री का प्रॉब्लम हो सकता है खाली, बाकी
हम्म हम्म, इस जगह मे भी हम लोगों को एंट्री ना मिले और छोटे से टाइम फ्रेम पर जाएँगे। नहीं, यहाँ पर एंट्री नहीं मिलेगी।
तो हो रहा है सर वो सेकेंड रेड पे।
नहीं, इस जगह पर नहीं। हाँ, दूसरे कॉन्सेप्ट पर अगर हम लोग नाइन फिफ्टीन के मेथड को लगा दें तो यहाँ पर एंट्री मिल जाएगी, लेकिन जिस सिस्टम के थ्रू अभी हम लोग चल रहे हैं उस सिस्टम के थ्रू यहाँ पर कोई एंट्री नहीं है।
हाँ बराबर। ओके सर फाइव मिनट्स के चार्ज।
हाँ, जिस सिस्टम से इस वक्त हम लोग एंट्री करने की कोशिश कर रहे हैं वो सिस्टम नहीं बन रहा।
ओके।
बाकी एंट्री तो यहाँ पर मिल रही है। प्रीवियस डे का हाई जैसे ही ब्रेक किया यहाँ पर कंफर्मेशन मिल रही है हमको,
हाँ बराबर।
वॉल्यूम्स और प्राइस के साथ में दोनों चीज़ें।
Okay sir okay. Thank you.
Arif mic unmute कीजिए।
सर ये 915 की जो कैंडल बनी है ये भी तो एक इनसाइड क्या कहते हैं मदर कैंडल ही है ना। इसके बाद तो एक छोटी कैंडल बनी है, फिर नीचे की तरफ को एक ब्रेकआउट हुआ है, बट चार पाँच कैंडल बनाने के बाद में भी तो इसने एक ब्रेकआउट ऊपर की तरफ को दिया है, जो कि हमारा एक एंट्री क्राइटेरिया हो सकता है।
हम्म। हम्म। हाँ, बन सकता है।
अ, क्योंकि अगर जैसे मुझे नहीं मालूम है ये अ, कि 915 का कैंडल का इम्पोर्टेंस, जैसे वैसे तो मैंने मैंने आपकी वीडियोस वगैरह में देखा हुआ है, लेकिन अगर मुझे नहीं मालूम है तो ये एक अ, वो सेटअप भी तो हो सकता है, तो हम अपनी एंट्री श्योर ले सकते हैं ना यहाँ पर तो।
हम्म। जी हाँ, ले सकते हैं मदर कैंडल के थ्रू। हमें ये मालूम है कि एम एन एम को हमें क्या करना है, बताइए।
अ, हमें तो यही मालूम था ना कि जैसे अगर हमें नीचे की तरफ को ब्रेक हो रहा है तो नहीं करना, अब ऊपर की तरफ को ब्रेक होता है तो हम ले लेते हैं ना वैसे ही।
हम्म। ठीक है, तो एम एन एम किधर ब्रेक हो रहा है, किस साइड ब्रेक हो रहा है?
अप साइड में ब्रेक हो रहा है ना, हमारा स्ट्रक्चर जो है वो अप साइड के लिए बना हुआ है ना सर।
सिर्फ हम्म, हाँ, तो अब ये वाली जो नाइन फिफ्टीन की मदर कैंडल का आपने जिक्र किया, ये अप साइड की तरफ ब्रेक हो रही है, हम लोग ट्रेड मार देंगे। नीचे की तरफ अगर टूटे तो टूटने दो उसको फिर।
हाँ जी, ठीक है सर, थैंक यू।
हम्म, जी।
अच्छा सर, एक एक चीज और कहूँगा मैं, जैसे एक बार ये स्ट्रक्चर बन लिया, एक बार एक बार हमने यहाँ पे एंट्री ले ली और हमारा target suppose four to five time achieve हो गया, फिर उसी लाइन पे आता है अगर जहाँ पे हमारी मदर कैंडल से ब्रेकआउट हुआ था उसी लाइन पे आता है, फिर से अगर मदर कैंडल फॉर्म करता है तो हम वहाँ पे ट्रेड लेंगे अपना या उसे अवॉइड कर देंगे फिर?
हम्म। हम्म। देखना होगा, मतलब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर देगा आपको।
दो बार, दो दो अच्छा, दो बार चार्ट को ना यूज करें, एक ही बार यूज करके अपना फिर नया स्ट्रक्चर ढूंढे।
हाँ, इस तरह से करिए, थोड़ा सा इजी बनेगा। अब मान लीजिए आपका ये एरिया है, इसके बाद में जो हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, प्राइस आपका इस जगह से निकल के ऊपर की तरफ चला गया, ये गया, और फिर से वो नीचे की तरफ आया, यहाँ पर आया। आपने सोचा कि यहाँ से ट्रेड मार दें, फिर सोचने कि यहाँ से ट्रेड मार दें, फिर यहाँ से ऊपर की तरफ चला गया। देखिए हुआ क्या इस जगह पर, एक्चुअली जब फर्स्ट टाइम हमने ट्रेड मारा था तो प्रीवियस में जगह पूरी साफ थी, जगह साफ थी का मतलब समझ रहे हैं कि जब फर्स्ट टाइम फ्रेश ब्रेकआउट, हाँ जब फ्रेश ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पर किसी तरह का कोई रेजिस्टेंस नहीं था, प्राइस स्मूथली ऊपर की तरफ चला गया।
हाँ आगे कोई रेसिस्टेंस नहीं था।
लेकिन एक बार प्राइस ऊपर जाने के बाद में फिर ये देखिए नीचे गिरा है ना, अगेन जब ये ऊपर की दिशा में जाता है तो थोड़ा सा यहाँ पर इसको तकलीफ होती है, क्योंकि बहुत सारे रेजिस्टेंस होते हैं और कई सारे ऑर्डर्स यहाँ पर रखे हुए होते हैं, कई सारे ऑर्डर हमारे बचे होते हैं जो फुलफिल होना होता है,
ठीक
तो ऊपर जाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो जो आपका क्वेश्चन है कि क्या दो या तीन बार प्राइस आपके लेवल पर आप ट्रेड मार सकते हो, कर सकते हो, बट फर्स्ट टाइम में जितना कॉन्फिडेंस के साथ हम लोग ट्रेड मारते हैं, सेकंड या थर्ड टाइम में शायद कॉन्फिडेंस उससे थोड़ा सा कम हो।
है ओके सर। न- नहीं सर, हम तो वही वही चीज करेंगे जो आप बता रहे हो एग्जैक्ट ना, उससे अ, एक एक इंच इधर ना उधर, क्योंकि अगर इधर उधर करेंगे तो फिर वो तो उसमें वो बात ही नहीं रह जाएगी ना जो आप सिखा रहे हो हमें।
हाँ
हमें तो वही करना है।
ओके,
तो ठीक है sir, okay thank you sir.
welcome welcome. चलिए, आई होप के सेशन कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा और आप सभी लोगों के माइक्स अनम्यूट हैं। आप अगर आप लोग कुछ फीडबैक देना चाह रहे हो तो आप दे सकते हो, अदरवाइज मेरी तरफ से जो हमारा आज का काम था, जो एम था, वो कंप्लीट हो चुका है। और हम्म, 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 आज की class हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं, ठीक है। चलिए, तो गुड नाइट सभी लोगों को, और हम लोग मिलते हैं फिर कभी। बाकी जो class के लोग हैं तो हम लोग class में मिलते हैं फिर। चलिए, ओके, गुड नाइट।
हेलो।
एक सेकेंड, चेतन, शोएब बोलिए।
हेलो। हाँ सर, तो आईडी पासवर्ड का जो आपने बोला था कल को, वो तो मिला नहीं है अभी।
हम्म, अभी नहीं, अभी आप लोगों को शेयर नहीं किए हैं। दिन भर हम इसी काम वगैरह में लगे रहे थे। वो देखिए कल मॉर्निंग तक आप लोगों को, आप लोगों के पास शायद मैसेज आएगा।
Okay okay sir, no problem.
Hello.
Okay okay,
Hello.
hello,
Hello, हाँ सर, बहुत बढ़िया रहा आज का सेशन। मैं तो सोचा ही नहीं था आप इतना अच्छे से उसमें आप सारी चीजें बता देंगे और एक कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ गया है कि स्टॉक में कैसा काम करना है, स्टॉक में कैसा अपने आप को इम्प्रूवमेंट लेके आना है उसके अंदर। तो thank you very much sir ji.
okay, thank you, thank you Shoaib, thank you.